नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज हम देखने वाले हैं speedy का न्यू एडिशन का बुक जो है मार्केट में लॉन्च कर दिया गया है। आप यहाँ पे देखेंगे अगस्त 2023 से लेकर के 1 July 2024 तक दोस्तों ये किताब जो है आपका पूरा अपडेट है। ये आपका current affairs है वार्षिकांक 2024 का। दोस्तों आप सब लोग चाहें तो ये किताब जो है मार्केट से आप ले सकते हैं। जब भी ये किताब आप लीजिएगा तो आप यहाँ पे देखिएगा सुचित कुमार जो लिखा गया है यही आपका दोस्तों बुक जो है ओरिजिनल है, ठीक है। बहुत मार्केट में आपका कॉपी आ गया है, लेकिन आपको जो सुचित कुमार लिखा गया है ओरिजिनल है। देखिए जो आज का हमारा वीडियो होने वाला है आप सभी को हम सबसे पहले बताएंगे, पूरा आपका एमसीक्यू होने वाला है 812 एमसीक्यू, पूरा एक साल का निचोड़ है। देखिए आने वाला बहुत सारा एग्जाम है, आपका कमेंट आ रहा था सर इसको जल्दी जल्दी वीडियो अपलोड कीजिए। तो देखिए 812 एमसीक्यू देखिए आपका किसी मतलब कोई सा भी एग्जाम हो आप इस वीडियो को देख करके बहुत सारा current affairs जो है बना पाएंगे। जो आपका सेकंड वीडियो आएगा वो आपका वन लाइनर आएगा, जो कि आपका 2200 प्लस मंथली वन लाइनर आता है, उसको हम सेकंड वीडियो में देखेंगे। इसमें देखिए आपका मुख्य आकर्षण वगैरह जो दिया गया है पूरा आपको मिल जाएगा एमसीक्यू में। और यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे तो कुछ इस तरीके से आपका हाईलाइट किया गया है। तो पूरा वीडियो को देखिएगा और एक एक क्वेश्चन को याद कर लीजिए, कम से कम 2 से 4 बार देखिएगा, आपको बहुत सारा क्वेश्चन याद हो जाएगा। चलिए वीडियो को तो यहाँ से शुरू हो रहा है वस्तुनिष्ठ current affairs.
ये हमारा दोस्तों शुरू करते हैं।
चलिए एक एक क्वेश्चन को पूरा देखेंगे हम। पहला प्रश्न है कि हाल ही में नाटो का महासचिव किसे नियुक्त किया गया है? हाल ही में तो ये नियुक्त किया गया है दोस्तों मार्क रूटे को बनाया गया है। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो पहले का जो है बी सही होगा। अगला है कि पेन पिंटर पुरस्कार 2024 से जो है किससे सम्मानित किया गया है? सही आंसर आपको हो जाएगा अरुंधति राय। ऑप्शन नंबर जो है दूसरे का सी सही होगा। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का सौवां सदस्य जो है कौन सा देश बना है? तो ये बना है पराग्वे बना है। कौन बना है? Paraguay, option number D. हाल ही में अभ्यास होपेक्स का आयोजन भारत और किस देश के वायुसेना के बीच हुआ है? तो यह हुआ है भारत और मिस्र के बीच में हुआ है, ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में दलाई लामा से मिलने भारत आए अमेरिकी प्रतिनिधि मंडल की अध्यक्षता जो है किसने किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा नैन्सी पेलोसी। ऑप्शन नंबर जो है पांचवें का ए सही आंसर होगा। लगातार दूसरी बार 18वीं लोकसभा अध्यक्ष जो है कौन बन चुके हैं? कौन बन चुके हैं? तो ये बने हैं ओम बिरला बने हैं, है ना, Om Birla, option number B होगा। किस शहर को भारत का पहला साहित्य शहर घोषित किया गया है? देखिए साहित्य शहर घोषित किया गया है तो ये किया गया है कोझिकोड को, जो कि आपका केरल में पड़ता है, कोझिकोड केरल में है। बोला कि प्लास्टिक कचड़े से बनी सड़क बनाने वाला देश का दूसरा सैन्य स्टेशन कौन बन गया है?
तो ये बन गया है आपका जयपुर सैन्य स्टेशन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है आठवें का ए होगा। जॉर्डन के अम्मान में आयोजित अंडर 17 एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2024 में भारतीय पहलवानों ने कुल कितने पदक जीते हैं? देखिए भारतीय पहलवानों ने कुल कितने पदक जीते हैं, तो कुल 11 पदक जीता गया है। ऑप्शन नंबर जो है ए राइट होगा। अठारहवीं लोकसभा प्रोटेम स्पीकर के रूप में किसने शपथ लिया है? तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, Bhartrihari Mahtab, option number C होगा। अंतर्राष्ट्रीय खगोल संघ ने किस ग्रह पर खोजे गए टू नए गड्ढों यानी क्रेटर का नाम उत्तर प्रदेश और बिहार के दो छोटे शहरों के नाम पर मुरसन क्रेटर और हिल्सा क्रेटर रखने की मंजूरी दिया गया है, बताइएगा। इसका सही आंसर आप देखेंगे तो ये आपका हो जाएगा मंगल ग्रह हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी होगा। अगला कि ब्रिक्स गेम 2024 में भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं? तो भारत ने कुल देखेंगे तो आपका 29 पदक जीते हैं, ऑप्शन नंबर ए होगा। हालिया जारी एक रिपोर्ट के अनुसार कौन सा देश विश्व की सर्वाधिक प्रति व्यक्ति जीडीपी वाला देश बन गया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा लग्जमबर्ग हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है सी सही होगा। राज्यसभा में पद, राज्यसभा में सदन का नेता किसे नियुक्त किया गया है? तो ये बनाया गया है जगत प्रकाश नड्डा को बनाया गया है, ऑप्शन नंबर सी। अगला है कि स्लोवेनिया के लिपिका में आयोजित थ्री स्टार ग्रैंड प्रिक्स घुड़सवारी प्रतियोगिता जीतने वाली पहली भारतीय कौन बनी है? देखिए पहली भारतीय देखेंगे तो ये बनी है श्रुति वोरा, ऑप्शन नंबर जो है पंद्रह का सी सही होगा, श्रुति वोरा। हाल ही में किस राज्य के कोसिया कुटोली का नाम बदल करके श्री कैंची धाम कर दिया गया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा उत्तराखंड, बहुत फेमस मंदिर है दोस्तों। समलैंगिक विवाह को कानूनी मान्यता देने वाला पहला दक्षिण पूर्वी एशियाई देश कौन बन गया है? तो ये बन गया है थाईलैंड बना है। कौन बना है? Thailand, option number D. हाल ही में किसने विश्व निवेश रिपोर्ट 2024 जो है जारी किया है? तो ये जारी किया दोस्तों U N D U N C T A D होगा, U N C T A D, option number B होगा। हाल ही में साहित्य अकादमी ने कितने लेखकों को वर्ष 2024 के लिए युवा पुरस्कार व बाल साहित्य पुरस्कार से सम्मानित करने की घोषणा किया है? यह आपको हो जाएगा क्रमशः तेईस और एवं चौबीस, ऑप्शन नंबर ए। हाल ही में पूर्ण कार्यशील साक्षरता प्राप्त करने वाली प्रशासनिक इकाई जो है किसे घोषित किया गया है? तो ये किया गया है लद्दाख को, ऑप्शन नंबर डी होगा। हाल ही में खबरों में रही नेट्रॉन झील जो है किस देश में स्थित है? तो ये आपको देखने को मिलता है ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा तंजानिया में। कहाँ पर? Tanzania, option number B right answer होगा। अगला है कि अठारहवीं लोकसभा का पहला सत्र जो है किस तिथि को शुरू हुआ है? तो दोस्तों ये जो आपका शुरू हुआ है 24 जून 2024 को शुरू हुआ है, ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। भारत ने हाल ही में किस देश के नागरिकों के लिए ई मेडिकल वीजा सुविधा शुरू करने की घोषणा की है?
आंसर हो जाएगा बांग्लादेश होगा। क्या होगा answer? Bangladesh, option number D होगा। अगला है कि विश्व शिल्प परिषद ने हाल ही में किस भारतीय शहर को आधिकारिक तौर पर विश्व शिल्प शहर के रूप में मान्यता दिया है? करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा श्रीनगर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। हाल ही में जारी वर्ष 2024 के पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक में भारत को 180 देशों की सूची में कौन सा स्थान मिला है? तो ये स्थान मिला है एक सौ छिहत्तरवां स्थान मिला है, ऑप्शन नंबर डी राइट होगा। नाइजीरिया के लागोस में आयोजित विश्व टेबल टेनिस कंटेंडर एकल खिताब जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? तो दोस्तों ये बनी है आपकी राधिका जैन बनी है, ऑप्शन नंबर डी होगा। ग्लोबल पीस इंडेक्स 2024 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो जो भारत को स्थान मिला है एक सौ सोलहवां स्थान मिला है, ऑप्शन नंबर सी राइट होगा। बोला कि किस टीम की महिला क्रिकेटर जो कि चमारी अथा अथापथु को मई 2024 के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला है? तो ये हो जाएगा आपका answer option number B, Sri Lanka हो जाएगा। अगला कि लाल सिर वाले गिद्धों के लिए दुनिया का पहला संरक्षण केंद्र किस राज्य में जो है स्थापित किया जाएगा? तो ये आपका स्थापित किया जाएगा उत्तर प्रदेश में। कहाँ पर दोस्तों? Uttar Pradesh, option number B. BRICS game 2024 का आयोजन किस देश में किया गया है? तो ये किया गया आपका रूस यानी कनाडा, सॉरी माफ कीजिएगा, रूस यानी कजान में, जो कि उसका शहर है। ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2024 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? देखिए भारत को जो स्थान मिला है एक सौ उनतीसवां स्थान मिला है। कौन सा? एक सौ उनतीसवां। किस पुरुष क्रिकेटर को मई 2024 के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला है? तो देखिए इसका आंसर आप देखेंगे तो ये आपको हो जाएगा गुडाकेश मोती, जो कि वेस्ट इंडीज के हैं, ऑप्शन नंबर बी होगा। चंद्रबाबू नायडू कौन सी बार जो है आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री बने हैं? तो ये बने हैं दोस्तों, देख लेते हैं इसका ऑप्शन क्या दिया गया है। इसका ऑप्शन देखेंगे तो ये आपके चौथी बार बने हैं, fourth time, option number C. किस टेनिस खिलाड़ी ने फ्रेंच ओपन 2024 में महिला एकल का खिताब जीता है? इसका उत्तर हो जाएगा ईगा स्वितेक हो जाएगा, option number B. PM Narendra Modi किस शहर में अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2024 के तहत कार्यक्रम में भाग लिया है? आंसर आपका हो जाएगा श्रीनगर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। संयुक्त राष्ट्र के किस संस्था ने ब्रिटिश अभिनेता जो कि थियो जेम्स को ग्लोबल गुडविल एम्बेसडर जो है नियुक्त किया है? आंसर हो जाएगा आपका UNHCR, option number B. किस देश ने हाल ही में ईरान के ईरान इस्लामिक रिवॉल्यूशनरी गार्ड को कोर को आतंकवादी संगठन जो है घोषित किया है?
तो ये आपका कनाडा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है आपका डी होगा। किस टेनिस खिलाड़ी ने फ्रेंच ओपन 2024 में पुरुष एकल का खिताब जीता है? पुरुष एकल का खिताब, तो ये आपको हो जाएगा कार्लोस अल्कराज हो जाएगा आंसर। क्या होगा? कार्लोस अल्कराज। ये है क्वेश्चन नंबर उनतालीस पे, बोला कि फिल्मों में उनके योगदान के लिए Nelson Mandela life time achievement award से सम्मानित होने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? तो ये बने हैं विनोद गनात्रा बने हैं, ऑप्शन नंबर ए होगा। भारतीय नौसेना की पहली महिला हेलीकॉप्टर पायलट जो है कौन बनी है? तो ये बनी है दोस्तों Anamika B Rajiv, option number जो है चालीस का ए होगा। आगे हमारा प्रश्न है, बोला क्लाडिया क्लाडिया सेनबॉम किस देश की पहली महिला जो है राष्ट्रपति बनी है? तो ये बनी है मैक्सिको की। कहाँ की दोस्तों? मैक्सिको। अगला है कि यूरोपीय फुटबॉल चैंपियनशिप 2024 यानी सत्रहवां यूरो कप कहाँ पर शुरू हुआ है? तो ये आपका शुरू हुआ है जर्मनी में। कहाँ पर? जर्मनी, ऑप्शन नंबर बी होगा। फिनलैंड के तुर्क में पावो नूर, नुर्मे गेम 2024 एथलेटिक्स सीट एथलेटिक्स मीट में पुरुषों के जैवलिन इवेंट में किसने जो है स्वर्ण पदक जीता है? देखिए स्वर्ण पदक अगर हम देख लेते हैं तो इसका आंसर आपका जो है तिरालीस का हो जाएगा Neeraj Chopra, option number B right होगा। हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार विश्व में नाइट्रस ऑक्साइड के उत्सर्जन के मामले में भारत इस स्थान पर है। भारत जो है आपका सेकंड यानी दूसरे स्थान पर है, बी जो है सही उत्तर होगा। चलिए अगला हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पैंतालीस। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 19 जून 2024 को बिहार के नालंदा में नालंदा विश्वविद्यालय परिसर का उद्घाटन किया, जिसमें 17 देशों के राजदूत शामिल हुए। इसे संयुक्त राष्ट्र द्वारा किस वर्ष विश्व धरोहर स्थल जो है घोषित किया गया था? तो इसका उत्तर आप देखेंगे तो यह आपका 2016 हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका 45 का डी सही होगा आंसर। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने जो कि वधावन बंदरगाह को मंजूरी दे दी है, यह किस राज्य में बनाया जाएगा? तो दोस्तों ये आपका बनाया जाएगा, देखेंगे तो आपका हो जाएगा महाराष्ट्र में बनाया जाएगा, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में दूसरे सबसे तेज सौ विकेट लेने वाले गेंदबाज कौन बने हैं? तो ये गेंदबाज बने दोस्तों संदीप लामिछाने बने हैं, ऑप्शन नंबर डी होगा। टी ट्वेंटी विश्व कप में एक मैच में चार ओवर मेडन फेंकने वाले पहले गेंदबाज कौन बने हैं? तो ये बने दोस्तों लॉकी फर्ग्यूसन, जो कि ऑप्शन नंबर आपका देखेंगे 48 का सी सही उत्तर हो जाएगा। पहले बहुराष्ट्रीय हवाई अभ्यास तरंग शक्ति की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो ये देश करेगा दोस्तों अपना भारत करेगा, ऑप्शन नंबर ए। पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2024 में भारत की रैंकिंग क्या है या फिर भारत का रैंक क्या है? देखिए भारत का रैंक आप देखेंगे तो ये आपका एक सौ छिहत्तर नंबर का है। कितना है? एक सौ छिहत्तर नंबर का। दुनिया के सबसे ऊंचे रेलवे पुल चिनाब ब्रिज पर भारतीय रेलवे ने पहला ट्रायल रन पूरा किया। यह किस नदी पर है? तो यह आपका हो जाएगा चिनाब नदी पर है दोस्तों, चिनाब नदी पर। अगला कि जीमैक्स 2024 अभ्यास का कौन सा संस्करण जो है जापान के योकोसुका में आयोजित दोस्तों किया गया है? तो इसका सही आंसर देखेंगे इसका सही आंसर आप बावन का देखेंगे तो आपका आठवां हो जाएगा, सी इसका सही उत्तर होगा। चर्चा में रहा गांधी सागर वन्यजीव अभ्यारण्य जो है किस राज्य में है? तो दोस्तों ये आपको देखने को मिलता है मध्य प्रदेश में, option number B right answer होगा। उत्तराखंड में अल्मोड़ा के बिनसर वन्यजीव अभ्यारण्य में जंगल की आग को नियंत्रित करने के लिए एम सेवनटीन हेलीकॉप्टर जो है किसने तैनात किया है? तो आपका हो जाएगा भारतीय वायुसेना। भारतीय वायुसेना ऑप्शन नंबर जो है आपका चौवन का देखेंगे तो डी जो है सही होगा। 12 जून 2024 से आंध्र प्रदेश की आधिकारिक राजधानी जो है कहाँ पर होगी? देखिए आधिकारिक राजधानी आप देखेंगे तो ये आपको हो जाएगा अमरावती में। दोस्तों अमरावती ऑप्शन नंबर जो है बी सही उत्तर होगा। भारत ने आपदा प्रभावित पपुआ न्यू गिनी को कितने मिलियन अमेरिकी डॉलर की जो है मानवीय सहायता भेजी है? तो ये आपको हो जाएगा एक मिलियन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। 9 जून 2024 को नरेंद्र मोदी के शपथ ग्रहण समारोह में कितने देशों के जो है राष्ट्राध्यक्ष शामिल हुए हैं? तो इसका उत्तर आप देखेंगे तो ये आपका सात हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है संतावन का डी होगा। मोदी कैबिनेट 3.0 के नए मंत्रिमंडल में बिहार से कितने केंद्रीय मंत्री एवं राज्य मंत्री जो है बनाए गए हैं? देखिए इसका उत्तर हो जाएगा चार केंद्रीय एवं चार राज्य मंत्री, ऑप्शन नंबर बी होगा। कि अठारहवीं लोकसभा चुनावों के लिए चुनाव आयोग की जो है टैगलाइन क्या थी? ये जो टैगलाइन है दोस्तों, चुनाव का पर्व देश का पर्व, चुनाव का पर्व देश का गर्व है ना, देश का गर्व है। अगला कि अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ ने मंगल ग्रह पर स्थित एक क्रेटर का नाम किसे यानी किस नाम पर रखा गया है? तो ये आपको हो जाएगा प्रोफेसर देवेंद्र लाल, ऑप्शन नंबर जो है ए सही होगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में किस राज्य की सरकार ने मुख्यमंत्री निजुत मोइना योजना जो है इसकी घोषणा किया है? तो इसका उत्तर आप देखेंगे इकसठ नंबर का, तो आपका उत्तर हो जाएगा असम हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी होगा। जी सेवन शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन कहाँ पर किया गया है? तो ये किया गया है आपका इटली में किया गया है, ऑप्शन नंबर डी होगा। चर्चा में रहा सुहेलवा वन्यजीव अभ्यारण्य जो है किस राज्य में है? तो ये आपको देखने को मिलता है उत्तर प्रदेश में। कहाँ पर? उत्तर प्रदेश में। अगला प्रश्न है कि एफ आई एच हॉकी पुरुष जूनियर विश्व कप 2025 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो ये आपका किया जाएगा अपने भारत में। कहाँ पर? अपने भारत में। भारतीय थल सेना का तीसवा प्रमुख किसे जो है नियुक्त किया गया है? तो ये दोस्तों नियुक्त किया गया है उपेंद्र द्विवेदी को बनाया गया है, ऑप्शन नंबर जो है डी होगा। कार्लोस अल्कराज किस देश के खिलाड़ी हैं जिन्होंने फ्रेंच ओपन 2024 का जो है पुरुष एकल का खिताब या फिर टाइटल जीता है? तो ये हो जाएगा स्पेन, ऑप्शन नंबर जो है ए राइट आंसर होगा।
चलिए नेक्स्ट हम क्वेश्चन देख लेते हैं कि हाल ही में जारी क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2025 में किस भारतीय संस्थान को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? देखिए प्रथम संस्थान यानी स्थान आप देखेंगे तो आपका आईआईटी बॉम्बे हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी होगा। कौन सा देश जो है हाल ही में अंतरिक्ष अन्वेषण के लिए आर्टेमिस समझौते पर हस्ताक्षर करने वाला तिरालीसवां देश बन गया है? तो ये आपका बन गया है आर्मेनिया हो जाएगा। क्या होगा आंसर? आर्मेनिया, ऑप्शन नंबर जो है आपका सी होगा। संयुक्त राष्ट्र ने हाल ही में किस तिथि को अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मान्यता दिया है? तो देखिए इसका उत्तर हो जाएगा आपका 11 जून होगा। क्या होगा आंसर? 11 जून। फ्रेंच ओपन 2024 का महिला एकल खिताब जीतने वाली ईगा स्वितेक किस देश के खिलाड़ी हैं? देखिए ईगा स्वितेक की बात करते हैं तो यह है पोलैंड की। आंसर आप देखेंगे 70 का तो डी होगा। अगला कि यूएन ने हाल ही में बच्चों के खिलाफ अपराध करने वाले अपराधियों की वैश्विक सूची में किस देश को जोड़ा है? तो ये दोस्तों जोड़ा है आपका इजराइल को, ऑप्शन नंबर ए। मोदी मंत्रिमंडल 2024 में कुल कितनी महिलाओं को शामिल किया गया है? तो महिलाओं की बात करते हैं तो सात महिला जो है इसमें शामिल है, ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर होगा। चलिए अगला है कि मोदी मंत्रिमंडल में इस बार कुल कितने पूर्व मुख्यमंत्री शामिल हैं? तो इस बार देखेंगे तो कुल छः जो है मुख्यमंत्री शामिल हैं, ऑप्शन नंबर तिहत्तर का जो है सी सही होगा। 10 जून 2024 को प्रकाशित हुई आत्मकथा I have the street street a Kutty cricket story का संबंध जो है किस भारतीय क्रिकेटर से है? तो ये आपका है रविचंद्रन अश्विन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। हाल ही में किस राज्य के दो वेटलैंड को रामसर साइट की लिस्ट में शामिल किया गया है? आंसर हो जाएगा बिहार होगा। क्या होगा आंसर? बिहार। कर्मचारी राज्य बीमा निगम के महानिदेशक का अतिरिक्त प्रभार जो है किसे दिया गया है? अतिरिक्त प्रभार की बात कर रहे हैं तो कमल किशोर सेन को दिया गया है, ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर होगा। मोबाइल ऐप सारथी 2.0 हाल ही में किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो यह लॉन्च किया गया है सेबी के द्वारा। ऑप्शन नंबर देखेंगे 77 का सी सही उत्तर होगा। किस देश ने फिलिस्तीन को आधिकारिक तौर पर मान्यता दिया है? तो क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर हो जाएगा स्लोवेनिया हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है आपका 78 का बी होगा। 7 जून 2024 को किसके द्वारा वर्ष 2025 को क्वांटम विज्ञान और प्रौद्योगिकी का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष जो है घोषित किया गया है? तो इसका सही आंसर देखेंगे तो संयुक्त राष्ट्र महासभा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है आपका 79 का सी सही उत्तर होगा। चर्चा में रही स्पर्श सेवा जो है किस मंत्रालय से संबंधित है? तो यह है दोस्तों आपका रक्षा मंत्रालय से। किससे? रक्षा मंत्रालय, ऑप्शन नंबर सी होगा। लोकसभा चुनाव 2024 में किस सीट पर नोटा पर 2 लाख से अधिक जो है वोट पड़े हैं?
तो ये आपको हो जाएगा इंदौर यानी मध्य प्रदेश, ऑप्शन नंबर बी। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 600 छक्के लगाने वाले दुनिया के पहले बल्लेबाज कौन बन गए हैं? तो ये बन गए दोस्तों रोहित शर्मा बने हैं, ऑप्शन नंबर जो है आपका 82 का ए होगा। हाल ही में नीले रंग की चींटी की नई प्रजाति की खोज जो है किस राज्य में की गई है? तो ये किया गया है अरुणाचल प्रदेश में। कहाँ पर? Arunachal Pradesh, option number C होगा। कहाँ के उपराष्ट्रपति सोलोम चिलीमा और उनकी पत्नी सहित नौ अन्य लोगों का निधन 10 जून को एक विमान हादसे में हो गया है? तो यह आपको हो जाएगा युगांडा के, ऑप्शन नंबर सी होगा। अगला प्रश्न है क्लाउडिया शिनबाम किस देश की पहली महिला जो है राष्ट्रपति बनी है? तो ये दोस्तों बनी है, आप याद रखिएगा मैक्सिको हो जाएगा आंसर, ऑप्शन नंबर बी होगा। दो जून को भारत के किस राज्य ने अपना ग्यारहवां स्थापना दिवस मनाया है? ग्यारहवां स्थापना दिवस मनाया है तो ये आपको हो जाएगा तेलंगाना हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। भारत और कौन सा देश मिलकर के संयुक्त तौर पर पृथ्वी के ता, तापमान की निगरानी के लिए तृष्णा उपग्रह पर जो है काम कर रहा है? यह हो जाएगा दोस्तों फ्रांस हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी होगा। किस देश ने आधिकारिक तौर पर अपनी अंतरिक्ष एजेंसी जो है लॉन्च किया है? करेक्ट आंसर आपको हो जाएगा दक्षिण कोरिया होगा। क्या होगा आंसर? दक्षिण कोरिया, ऑप्शन नंबर ए होगा। हाल ही में किस देश ने इजरायली पासपोर्ट धारकों के प्रवेश पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा मालदीव हो जाएगा। क्या होगा answer? Maldives, option number A right होगा। पाँच जून को विश्व पर्यावरण दिवस किस जो पर्यावरण दिवस है कौन सी वर्षगांठ मनाई गई है पाँच जून को? तो यह हो जाएगा इक्यावनवीं, ऑप्शन नंबर डी होगा। संयुक्त राष्ट्र में भारत की पहली महिला स्थायी प्रतिनिधि कौन थी जो रिटायर हो गई हैं? तो ये थी दोस्तों रुचिरा कंबोज, ऑप्शन नंबर जो है 91 का सी होगा। हाल ही में नीति आयोग का निदेशक जो है किसे नियुक्त किया गया है? दोस्तों ये बनाया गया है आशीष कुमार दास को बनाया गया है, ऑप्शन नंबर बी। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की हालिया जारी रिपोर्ट के अनुसार 2024 में वैश्विक बेरोजगारी दर जो है कितना रहने का अनुमान है? तो ये आपका है 4.9 percent, four point nine percent option number A. अगला है कि चांग ए सिक्स यान हाल ही में चंद्रमा पर किस देश द्वारा जो है भेजा गया है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका चीन, ऑप्शन नंबर बी होगा। डीआरडीओ ने हाल ही में रुद्र रुद्रा एम सेकेंड मिसाइल का सफल प्रशिक्षण किया है, यह किस प्रकार की मिसाइल है? तो दोस्तों यह आपका मिसाइल आप देखेंगे तो आपका हवा से सतह हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। बहुराष्ट्रीय सैन्य अभ्यास रेड फ्लैग 24 का आयोजन किस देश में किया गया है? तो दोस्तों यह किया गया आपका यूएसए। क्या होगा answer? USA, option number D सही होगा। 30 मई को भारत किस राज्य ने अपना सैंतीसवां स्थापना दिवस मनाया है?
तो ये आपको हो जाएगा गोवा ने, ऑप्शन नंबर ए होगा। अगला है कि अंटार्कटिका संघ सलाहकार बैठक का आयोजन कहाँ पर किया गया है? तो ये किया गया है कोची में, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट प्रश्न है कि मास कम्युनिकेशन पार्टनरशिप प्रोग्राम किस मंत्रालय ने शुरू किया है? आंसर हो जाएगा 99 का ऑप्शन नंबर बी, जल शक्ति मंत्रालय होगा, ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। अगला कि हाल में आए चक्रवात रेमल को किस देश द्वारा जो है नामित किया गया है? इसका आंसर हो जाएगा ओमान होगा। क्या होगा आंसर? ओमान। सत्रहवां इंडियन प्रीमियम लीग 2024 का खिताब जो है किसने जीता है? तो इसमें देखेंगे तो आपको कोलकाता नाइट राइडर, और अगर हम बात करते हैं कौन सी टीम हारी है इसमें, तो इसमें आपका ऑप्शन कौन सा दिया गया है बताइएगा। तो देखिए इसमें आप फाइनल में जो है हैदराबाद यानी Sunrisers Hyderabad, option number A होगा। अगला कि स्पेस में जाने वाले पहले भारतीय मूल के पर्यटक कौन बने हैं? तो ये बने हैं Gopi Thotakura, option number C right answer होगा। चलिए नेक्स्ट हम क्वेश्चन देखेंगे, किस फुटबॉल क्लब ने इंग्लिश प्रीमियम लीग 2024 का खिताब जीता है? तो ये हो जाएगा आपका Manchester City, option number C होगा। अगला कि इदासीसा नोंगरोंग किस राज्य की पहली महिला जो है पुलिस महानिदेशक बनी है? तो ये बनी है मेघालय की, ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। हाल ही में किस प्रख्यात अंग्रेजी लेखक को प्रतिष्ठित साहित्य अकादमी फेलोशिप, फेलोशिप से जो है सम्मानित किया गया है? तो इसका आंसर आप देखेंगे तो ये आपका रस्किन बॉन्ड हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है सी सही उत्तर होगा, रस्किन बॉन्ड। विश्व स्वास्थ्य संगठन की पूर्व मुख्य वैज्ञानिक डॉक्टर सौम्या स्वामीनाथन को किस विश्वविद्यालय द्वारा मानद उपाधि जो है प्रदान की गई है? करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका मैकगिल विश्वविद्यालय, ऑप्शन नंबर डी। सात मई 2024 को सीमा सड़क संगठन यानी बी आर ओ का कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया है? तो ये मनाया गया दोस्तों पैंसठवां स्थापना दिवस सात मई को, option number B. Cannes film film festival 2024 में ग्रैंड प्रिक्स जीतने वाली पहली भारतीय फिल्म निर्माता कौन बनी है? तो ये बनी है Payal Kapadia, Payal Kapadia option number A. हाल ही में जारी वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2024 में भारत को 180 देशों में कौन सा स्थान मिला है? देखिए 180 देशों में देखेंगे तो आपका एक सौ उनसठवां हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी राइट होगा। एक मई 2024 को भारत के किन राज्यों का स्थापना दिवस मनाया गया है? एक मई को, तो ये हो जाएगा गुजरात और महाराष्ट्र को, है ना, गुजरात और महाराष्ट्र का एक मई को मनाया गया है स्थापना दिवस। एएफसी महिला एशिया कप 2026 की मेजबानी जो है कौन सा देश करेगा? तो ये दोस्तों करेगा ऑस्ट्रेलिया हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी होगा। हाल ही में माउंट एवरेस्ट को फतह करने वाली सबसे उम्रदराज भारतीय महिला कौन बनी है? तो ये बनी है दोस्तों ज्योति आत्रे बनी है, Jyoti Atre, option number A होगा। किस भारतीय मूल के प्रोफेसर को खगोल विज्ञान में प्रतिष्ठित सा पुरस्कार से सम्मानित किया गया है?
इसका उत्तर हो जाएगा आपका श्रीनिवास आर कुलकर्णी होगा, ए जो है सही उत्तर होगा। संयुक्त अरब अमीरात के राष्ट्रपति ने किस देश के राजदूत को प्रथम श्रेणी स्वतंत्रता पदक जो है प्रदान किया है? बताइए क्या होगा इसका आंसर। देखिए इसका सही आंसर आप देखेंगे चौदह नंबर का तो आपका पराग्वे हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। किन यूरोपीय देशों ने फिलिस्तीन को देश का दर्जा दिया है? फिलिस्तीन को देश का दर्जा दिया है तो नॉर्वे, आयरलैंड और स्पेन होगा, ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। भारत ने किस देश से अपने सैन्य कर्मियों को वापस बुला लिया है? इसका उत्तर हो जाएगा मालदीव हो जाएगा, ए जो है सही उत्तर होगा। किस भारतीय टेनिस खिलाड़ी ने इटालियन ओपन का खिताब जीता है? देखिए इटालियन ओपन का खिताब जीता है तो ये हो जाएगा ईगा स्वितेक होगा आंसर। क्या होगा आंसर? ईगा स्वितेक। इब्राहिम रईसी किस देश के राष्ट्रपति थे जिनकी हाल ही में हेलीकॉप्टर बेल 212 के क्रैश होने के कारण जो है मौत हो गई है? आंसर हो जाएगा ईरान होगा आंसर। क्या होगा दोस्तों? Iran, option number B. अगला कि फेडरेशन कप 2024 में नीरज चोपड़ा ने कौन सा पदक जीता है? नीरज चोपड़ा की बात करते हैं तो ये आपको हो जाएगा स्वर्ण पदक, ऑप्शन नंबर सी होगा। हाल ही में यूनिसेफ इंडिया ने किस बॉलीवुड अभिनेत्री को अपना राष्ट्रीय राजदूत जो है नियुक्त किया है? राष्ट्रीय राजदूत, तो देखिए इसका उत्तर देखेंगे तो आपको Kareena Kapoor Khan, option number number twenty two sorry one twenty का ए होगा। अगला कि फोनपे ने किस देश में यूपीआई सेवाओं की जो है शुरुआत किया है? तो ये आपका हो जाएगा श्रीलंका हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। छियालीसवीं अंटार्कटिक संधि परामर्शदात्री बैठक का आयोजन जो है किस शहर में किया गया है? तो ये किया गया है दोस्तों कोची में, ऑप्शन नंबर देखेंगे तो बी होगा सही आंसर इसका। भारतीय वायुसेना ने कहाँ पर एयर ड्रॉप स्वदेशी मोबाइल हॉस्पिटल भीम है ना भीष्म क्यूब का जो है प्रशिक्षण किया है, भीष्म क्यूब का, तो ये हो जाएगा आपका आगरा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है बी होगा। भारत के पचासवें ग्रैंड मास्टर जो है कौन बने हैं? तो ये बने हैं दोस्तों पी श्याम निखिल बने हैं, ऑप्शन नंबर देखेंगे तो आपका डी जो है सही उत्तर होगा। बांग्लादेश के टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 के लिए जो है किसे टीम का कप्तान बनाया गया? तो ये बनाया गया है नजमुल हुसैन शांतो को, ऑप्शन नंबर बी। हाल ही में वर्ष 2024 के पुलित्जर पुरस्कार दिए गए हैं, इसे किस क्षेत्र में दिया जाता है? ये तो सभी को पता है, आप लोगों ने आंसर कर किया किया होगा, पत्रकारिता के क्षेत्र में आपका पुलित्जर पुरस्कार दिया जाता है। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने किस दिन को विश्व फुटबॉल दिवस के रूप में घोषित किया है? इसका उत्तर हो जाएगा दोस्तों 25 मई, option number D. Tata consultancy service ने कहां पर global artificial intelligence centre of excellence बनाने की घोषणा किया है?
तो ये आपको हो जाएगा पेरिस हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है डी सही उत्तर होगा। विश्व हाइड्रोजन सम्मेलन 2024 का आयोजन जो है कहाँ पर किया गया है? तो ये किया गया है रोटरडैम, जो कि नीदरलैंड में पड़ता है, ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। आसियान भारत वस्तु व्यापार समझौते की समीक्षा के लिए चौथी संयुक्त समिति की बैठक हाल ही में किस देश में आयोजित जो है की गई है? तो ये किया गया है मलेशिया में। कहाँ पर दोस्तों? मलेशिया, ऑप्शन नंबर बी होगा। अगला सीडीएस जनरल अनिल चौहान की अध्यक्षता में परिवर्तन चिंतन सेकेंड नामक दो दिवसीय सम्मेलन कहाँ जो है आयोजित किए गए हैं या फिर किया गया है? तो देखिए ये आपका हो जाएगा नई दिल्ली में, जो कि ऑप्शन नंबर जो है ए सही होगा। 8 मई 2024 को उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने किस जिले में जो है पिरुल लाओ, पिरुल लाओ पैसे पाओ मिशन की जो है शुरुआत की है? तो ये हो जाएगा दोस्तों रुद्रप्रयाग हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है सी होगा। 13 मई 2024 को किस देश में अवस्थित माउंट इबू ज्वालामुखी में विस्फोट हुआ है? तो ये हो जाएगा इंडोनेशिया होगा। क्या होगा आंसर? इंडोनेशिया। हाल ही में किस देश ने पाकिस्तान को हरा करके सुल्तान अजलान शाह कप, है ना, अजलान शाह कप जो है 2024 का खिताब जीता है? तो देखिए इसका उत्तर देखेंगे तो आपका जापान हो जाएगा, ए जो है सही उत्तर होगा। विश्व की सबसे ऊंची खगोलीय वेधशाला का उद्घाटन जो है कहाँ पर किया गया है? तो ये आपका जापान में किया गया है, ऑप्शन नंबर सी होगा। हाल ही में खबरों में रहा चाबहार बंदरगाह जो है किस देश में स्थित है? तो ये आपको देखने को मिलता है ईरान में। कहाँ पर दोस्तों? ईरान, ऑप्शन नंबर डी होगा। पेरिस ओलंपिक 2024 के लिए कोटा हासिल करने वाला पहले भारतीय पुरुष रेसलर जो है कौन बन गए हैं? तो ये बन गए हैं अमन सहरावत बने हैं। कौन बने दोस्तों? अमन सहरावत, ऑप्शन नंबर जो है ए सही उत्तर होगा। आगे हमारा क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए भारत फ्रांस संयुक्त सैन्य अभ्यास शक्ति के सातवें संस्करण का आयोजन किस राज्य में किया गया है? तो ये किया गया है मेघालय राज्य में, ऑप्शन नंबर डी। दुनिया की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट को सर्वाधिक बार फतह, सर्वाधिक बार फतह करने का रिकॉर्ड जो है किसने बनाया है? ये जो आपका रिकॉर्ड है दोस्तों देखेंगे तो कौमी रीता शेरपा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है आपका यहाँ पर बी सही उत्तर होगा। अगला है कि किस देश ने भारतीयों की वीजा फ्री एंट्री की समय सीमा जो है बढ़ा दिया है? तो क्या होगा आंसर? इसका आंसर आपको हो जाएगा श्रीलंका, ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में खबरों में रहा सिंकुला पास जो है किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों ये आपको देखने को मिलता है हिमाचल प्रदेश में, ऑप्शन नंबर डी। हाल ही में स्कूल ऑन व्हील पहल जो है किस राज्य में शुरू की गई है? तो ये शुरू किया गया है मणिपुर में। कहाँ पर दोस्तों? मणिपुर, ऑप्शन नंबर बी होगा। भारत के पूर्व राष्ट्रपति ज्ञानी जैल सिंह की जयंती जो है कब मनाई जाती है? तो ये हम मनाते हैं 5 मई के दिन। कब मनाते हैं? 5 मई। इंटरनेशनल इलेक्शन विजिटर्स प्रोग्राम के तहत भारत ने कितने देशों के चुनाव प्रबंध, प्रबंधन निकायों को जो है आमंत्रित किया है?
तो ये हो जाएगा तेईस, ऑप्शन नंबर बी। विश्व पैरा एथलेटिक्स चैंपियनशिप में भारत की दीप्ति जीवनजी ने कौन सा पदक जीता है? तो ये हो जाएगा स्वर्ण पदक, ऑप्शन नंबर ए। हाल ही में किस संस्थान ने उत्तर भारत में वायु प्रदूषण और स्वास्थ्य प्रभाव पर एक अनुसंधान रिपोर्ट जो है पेश किया है? आंसर हो जाएगा आईआईटी जयपुर होगा, IIT Jaipur option number C. ICC महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 का आयोजन जो है किस देश में किया जाएगा? तो यह किया जाएगा बांग्लादेश में, ऑप्शन नंबर बी। हाल ही में किस देश ने अपनी नई करेंसी जो है जारी किया है? देखिए करेंसी की बात करते हैं तो ये आपका जिम्बाब्वे हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है बी होगा। अगला है कि N P C, N P C I, N P C I international payment limited ने यूपीआई जैसी सेवाओं के लिए किस अफ्रीकी देश के साथ जो है समझौता किया है? इसका देख लेते हैं ऑप्शन। इसका ऑप्शन आपको कुछ इस प्रकार से दिया गया है। देखिए उनचास का ऑप्शन हो जाएगा आपका नामीबिया हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी होगा। आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 का ब्रांड एम्बेसडर जो है किसे बनाया गया है? तो ये बनाया गया दोस्तों युवराज सिंह को बनाया गया है, ऑप्शन नंबर बी होगा। अंतर्राष्ट्रीय शतरंज महासंघ ने हाल ही में किसे ग्रैंड मास्टर की उपाधि से सम्मानित किया है? इसका उत्तर हो जाएगा वैशाली रमेश बाबू हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है बी राइट होगा। विश्व ऊर्जा कांग्रेस 2024 का आयोजन जो है किस देश में किया गया है? तो यह किया गया है दोस्तों नीदरलैंड में। कहाँ पर? नीदरलैंड, ऑप्शन नंबर बी। हाल ही में चर्चा में रहा भारतीय ऐतिहासिक अभिलेख आयोग जो है किस मंत्रालय के तहत जो है कार्यरत है? इसका उत्तर हो जाएगा संस्कृत यानी संस्कृति मंत्रालय हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है तिरपन का सी सही होगा। भारत की पहली बहुउद्देशीय यानी ताप और बिजली ग्रीन हाइड्रोजन पायलट प्रोजेक्ट की शुरुआत जो है किस राज्य में हुई है? तो ये आपका हुआ, हुआ है दोस्तों हिमाचल प्रदेश में। कहाँ पर? हिमाचल प्रदेश। हाल ही में सुब्रमण्यम धारेश्वर का निधन हो गया है, वह किस लोक नृत्य के एक प्रसिद्ध गायक थे? इसका उत्तर आप देखेंगे तो आपका यक्षगान हो जाएगा, जो कि कर्नाटक से संबंधित है। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने पेरिस ओलंपिक खेलों में भाग लेने वाले भा, भाग लेने वाले खिलाड़ियों को प्रोत्साहित करने के लिए किस पहल की घोषणा किया है? तो इसका सही आंसर आप देखेंगे छप्पन नंबर का, तो ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा लेट्स मूव इंडिया हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका सी सही उत्तर होगा। आगे देखेंगे अगला हमारा क्वेश्चन क्या है। अगला है कि 22 मई 2024 को स्पेन, स्पेन जो है, स्पेन किस संगठन का निन्यानवे सदस्य जो है दोस्तों बन गया है? निन्यानवेवां।
आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी होगा, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन हो जाएगा, बी इसका सही उत्तर होगा। किस जर्मन लेखिका को उनकी पुस्तक जो कि कैरोस कैरोस के लिए अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2024 से जो है सम्मानित किया गया है? उत्तर हो जाएगा जेनी अर्पेनबेग, अर्पेनबेग हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। 20 से 21 मई 2024 को मध्य शंघाई सहयोग संगठन के विदेश मंत्रियों की परिषद की बैठक जो है कहाँ आयोजित किया गया है? तो यह किया गया है कजाकिस्तान में, ऑप्शन नंबर जो है डी होगा। 19 मई 2024 को कौन संयुक्त राज्य अमेरिका के पहले अश्वेत जो है अंतरिक्ष यात्री जो है दोस्तों बन गए हैं? तो ये आपको हो जाएगा एड ड्वाइट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है बी सही उत्तर होगा। चलिए आगे हमारा क्वेश्चन क्या है, वर्ष 2027 महिला विश्व कप की मेजबानी के लिए किस देश को चुना गया है? तो किस देश को चुना गया है? तो ब्राज़ील को बनाया गया है दोस्तों, ऑप्शन नंबर इकसठ का देखेंगे तो डी जो है सही उत्तर हो जाएगा ब्राज़ील को। किस मंत्रालय ने स्वच्छता और पर्यावरणीय स्थिरता को बढ़ावा देने के लिए स्वच्छता पखवाड़े का जो है शुभारंभ किया है? तो यह हो जाएगा आवास एवं शहरी कार्य मंत्रालय, ऑप्शन नंबर जो है बासठ का डी होगा। थाईलैंड ओपन का पुरुष डबल्स बैडमिंटन खिताब जो है किसने जीता है? आंसर हो जाएगा दोस्तों सात्विक साईराज रंकी रेड्डी एवं चिराग शेट्टी, ऑप्शन नंबर जो है तिरसठ का सी सही उत्तर होगा। हाल ही में काठमांडू में एक भव्य कार्यक्रम में किस ट्रांस वुमेन को मिस पिंक जो है नेपाल चुना गया है? मिस पिंक नेपाल चुना गया है, तो ये चुना गया है अनमोल राय को, ऑप्शन नंबर जो है बी सही उत्तर होगा। चौवालीसवां घर वापसी दिवस दोस्तों किस देश में मनाया गया है? तो ये मनाया गया है बांग्लादेश में, ऑप्शन नंबर ए होगा। कौन सी भारतीय जिम्नास्ट एशियाई ट्रैम्पोलिन जिम्नास्टिक चैंपियनशिप में पदक जीतने वाली पहली भारतीय बन गई हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा सृष्टि खंडा खंडागले, ऑप्शन नंबर बी होगा। फ्रांस में सतहत्तरवें कांस फिल्म महोत्सव में किसे सर्वश्रेष्ठ लघु फिल्म के लिए जो है कांस ला सिनेफ पुरस्कार मिला है? इसका उत्तर हो जाएगा चिदार चिदानंद नाइक हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी होगा। भारत और किस देश के मध्य संयुक्त आतंकवाद विरोधी अभ्यास तर्कस के सातवें संस्करण का आयोजन जो है कोलकाता में किया गया है? तो देखिए इसका आंसर आप देखेंगे तो आपको हो जाएगा अमेरिका हो जाएगा, सी जो है सही उत्तर होगा। चलिए अगला हमारा क्वेश्चन है, बोला कि ब्लूमबर्ग द्वारा जारी बिलियनर इंडेक्स 2024 में किस भारतीय को दुनिया के शीर्ष पंद्रह सुपर अमीरों की सूची में जो है शामिल किया गया है? तो इसका सही आंसर आप देखेंगे तो इसका सही उत्तर आपको हो जाएगा मुकेश अंबानी और देखेंगे तो गौतम अडानी, ऑप्शन नंबर जो है आपका डी हो जाएगा। अपने सभी ग्लेशियर को खोने वाला विश्व का पहला देश कौन बन गया है?
तो ये बना है दोस्तों वेनेजुएला बना है। ए जो है सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे हमारा क्वेश्चन है वन सेवेंटी वन देख लेते हैं। बोल रहा है कि तेरह मई 2024 को भारत और ईरान ने किस बंदरगाह के संचालन के लिए दस वर्षीय अनुबंध पर जो है हस्ताक्षर किए हैं? तो देखिए इसका सही आंसर आप देखेंगे तो आपका चाबहार बंदरगाह हो जाएगा, ए जो है सही उत्तर होगा। कौन सा bank India international bullion exchange में पहला ट्रेडिंग सह सह क्लियरिंग सदस्य जो है बन गया है? तो ये आपको हो जाएगा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया होगा, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। किस भारतीय कार्यकर्ता को प्रतिष्ठित global pride of Sindhi award 2024 से जो है सम्मानित किया गया है? तो देखिए इसका उत्तर आप देखेंगे तो हो जाएगा आपका Pawan Sindhi, option number A होगा। अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा विश्लेषण एजेंसी एम्बर के अनुसार वर्ष 2023 में कौन सा देश जो है आ, कौन सा देश विश्व का तीसरा सबसे बड़ा सौर ऊर्जा जो है उत्पादक बन गया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका अपना भारत हो जाएगा और बी जो है सही उत्तर होगा। सात मई 2024 को कमांडेड कॉन्क्लेव का छठा संस्करण कहाँ आयोजित किया गया है? तो ये किया गया है आपका सैन्य प्रौद्योगिकी संस्थान पुणे में किया गया है, ऑप्शन नंबर बी। हाल ही में पुरातत्वविदों ने कहा सात हजार साल पुरानी एक प्रागैतिहासिक बस्ती की खोज किया है? तो इसका सही उत्तर आपका छिहत्तर का क्या होगा? तो ये आपको हो जाएगा पूर्वोत्तर सर्बिया होगा, ऑप्शन नंबर जो है सी होगा। नेक्स्ट है कि विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस 2024 के थीम क्या है? देखिए थीम आपका है दोस्तों a press for the planet, journalist in the frame of environment crisis, environmental crisis हो जाएगा। किस देश में मातातीर्थ औंसी यानी मातृ दिवस दोस्तों मनाया गया है? तो इसका आंसर आपको हो जाएगा 78 का ऑप्शन नंबर बी, नेपाल जो है सही उत्तर होगा। भारतीय सीनियर पुरुष बास्केटबॉल टीम का मुख्य कोच जो है किसे नियुक्त किया गया है? तो कोच बनाया गया है स्कॉट फ्लेमिंग को, ऑप्शन नंबर सी। एशियाई अंडर 22 और अंडर 22 और युवा मुक्केबाजी चैंपियनशिप में भारतीय मुक्केबाजों ने कुल कितने पदक जीते हैं? तो भारतीय मुक्केबाजों ने कुल जो है तिरालीस पदक जीते हैं, ऑप्शन नंबर जो है सी सही होगा। अगला हमारे के भारत घाना संयुक्त व्यापार समिति का चौथा सत्र जो है कहाँ संपन्न हुआ है? तो दोस्तों ये आपका संपन्न हुआ है अंकारा में, ऑप्शन नंबर सी। तीन मई 2024 को चीन के किस मिशन को चंद्रमा के सुदूर हिस्से से नमूने एकत्र करने और पृथ्वी पर लाने के लिए जो है लॉन्च किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका चेंज सिक्स हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है बी सही उत्तर होगा। असम राज्य की वन्यजीव वन्य जीव जीव विज्ञान यानी जीव विज्ञानी डॉक्टर पूर्णिमा देवी वर्मन को किस पक्षी संरक्षण के लिए विटली गोल्ड अवार्ड से जो है सम्मानित किया गया है?
तो देखिए इसका सही उत्तर आप देखेंगे तिरासी का तो आपको हो जाएगा ग्रे, ग्रेटर ग्रेटर एडजुटेंट स्टार को हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी होगा। हाल ही में शोधकर्ताओं ने दुनिया के सबसे गहरे ज्ञात ब्लू होल ताप या ब्लू होल की खोज किस स्थान पर किया है? तो ये किया गया दोस्तों आपका मैक्सिको, ऑप्शन नंबर जो है बी सही उत्तर होगा। छत्तीसगढ़ के किस पर्यावरणविद को प्रतिष्ठित गोल्डमैन इन्वायरमेंट पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? इसका उत्तर हो जाएगा अशोक, है ना, माफ कीजिएगा, आलोक शुक्ला होगा। क्या होगा? Alok Shukla, option number C. तीसरी बार अंतरिक्ष में उड़ान भरने वाले भरने वाले भारतीय मूल के अंतरिक्ष यात्री का नाम क्या है? देखिए नाम देखेंगे तो आपको हो जाएगा सुनीता विलियम। क्या होगा? सुनीता विलियम। 21 मई 2024 को किस पूर्व भारतीय प्रधानमंत्री की पुण्यतिथि को आतंकवाद विरोधी दिवस के रूप में मनाया गया है? तो यह हो जाएगा आपका राजीव गांधी, ऑप्शन नंबर सी। विश्व आर्थिक मंच द्वारा प्रकाशित विश्व आर्थिक मंच के यात्रा एवं पर्यटन विकास सूचकांक 2024 में जो है भारत की रैंकिंग क्या है? तो ये आपको हो जाएगा उनतालीसवां हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है बी सही उत्तर होगा। विश्व महिला एकल टेबल टेनिस रैंकिंग में शीर्ष 25 में जगह जगह बनाने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? तो ये बनी दोस्तों मनिका बत्रा बनी है, ऑप्शन नंबर सी। 2024 पेरिस ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाले पहले भारतीय पुरुष पहलवान कौन बने हैं? तो ये बने हैं आपके अमन सहरावत बने हैं। कौन बने हैं? अमन सहरावत। हाल ही में किस देश के कौमी रीता शेरपा ने माउंट एवरेस्ट पर तीसवीं बार चढ़ाई करने का रिकॉर्ड बनाया है? तो ये आपका हो जाएगा नेपाल। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो आपका बी करेक्ट आंसर होगा। सतहत्तरवें फिल्म कांस फिल्म फेस्टिवल में किस एक्ट्रेस को guest of honour Palme d'Or award से सम्मानित किया गया है? आंसर हो जाएगा मेरिल स्ट्रीप हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। चौदह मई 2024 को मझगांव डाक शिप बिल्डर्स लिमिटेड ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? तो इसका उत्तर देखेंगे तो आपका दो सौ पचासवां हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है बी होगा। नागरिकता संशोधन कानून के तहत पहली बार कितने लोगों को भारतीय नागरिकता जो है दी गई है? यह हो जाएगा चौदहवां हो जाएगा। क्या होगा आंसर? चौदहवां। अगला प्रश्न है कि समागम आर्ट फेस्ट 2024 का आयोजन कहाँ पर किया गया है? तो ये किया गया है नई दिल्ली में। कहाँ पर दोस्तों? नई दिल्ली में, ऑप्शन नंबर डी। संयुक्त राष्ट्र संघ की असेंबली में किसे जो है स्थायी सदस्य जो है दोस्तों बनाने का प्रस्ताव पास हुआ है? तो ये आपका पास हुआ है फिलिस्तीन में। कहाँ पर? फिलिस्तीन, ऑप्शन नंबर ए। किस देश ने चीन के साथ मिलकर के अपना पहला moon mission I cube cube क्यों दोस्तों लॉन्च किया है?
तो इसका सही उत्तर आप देखेंगे तो ये आपका पाकिस्तान हो जाएगा, सी सही होगा। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने दिव्यांग social activities activist doctor K S Rajanna को पूर, किस पुरस्कार से जो है अलंकृत किया है? आंसर हो जाएगा पद्मश्री। क्या होगा आंसर? पद्मश्री। भारत की लोक कला और जनजातीय परंपराओं को दर्शाने वाले प्रदर्शनी स्वदेश का आयोजन जो है कहाँ पर किया गया है? तो ये किया गया दोस्तों दुबई में। ये जो है सही उत्तर होगा। अमूल बोला कि अमूल आगामी टी ट्वेंटी विश्व कप के किस देश का आधिकारिक प्रायोजक बना है? तो ये हो जाएगा आपका श्रीलंका, ऑप्शन नंबर डी होगा। हाल ही में किस अभिनेता को लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार 2024 से जो है सम्मानित किया गया है? आंसर हो जाएगा Amitabh Bachchan, option number C होगा। आते हैं क्वेश्चन नंबर 202 पे। चौबीस से 30 अप्रैल 2024 को मनाए गए विश्व टीकाकरण द्वारा टीकाकरण सप्ताह 2024 का विषय क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा humanity possible immunisation for all, option number जो है आपका बी सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने सुरक्षा पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन में भारत का प्रतिनिधित्व किया है? इसका सही आंसर देखेंगे तो आपका अजित डोभाल हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। चर्चा में रहा रवांडा बिल जो है किस देश में पारित किया गया है? रवांडा बिल तो ये आपका पारित हुआ है, आप अच्छे से याद रखिएगा, ब्रिटेन में। ऑप्शन नंबर जो है बी सही उत्तर होगा। हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने संविधान के किस अनुच्छेद के तहत चौदह साल के नाबालिग के तीस सप्ताह के गर्भ की समाप्ति को अनुमति दिया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा अनुच्छेद 142, ऑप्शन नंबर बी। अगला कि लॉरियस स्पोर्ट्स अवार्ड 2024 में किस खिलाड़ी ने world sports women of the year का पुरस्कार जीता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका इताना बोनमती हो जाएगा, बी जो है सही उत्तर होगा। किस राज्य सरकार ने सभी अधिकारियों के लिए डिजिटल हस्ताक्षर अनिवार्य किया है? तो ये आपको हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी होगा, जम्मू कश्मीर होगा। क्या होगा? जम्मू कश्मीर। आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 के एम्बेसडर के रूप में किसे जो है नियुक्त किया गया है? तो ये बनाया गया है हुसैन बोल्ट को। किसे? हुसैन बोल्ट। हाल ही में चर्चा में रहा अशदोद बंदरगाह जो है किस देश में स्थित है? तो ये आपको देखने को मिलता है इजराइल में। कहाँ पर? इजराइल में। विश्व मौसम विज्ञान संगठन द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार 2023 में विश्व की आपदा राजधानी के रूप में जो है किसे घोषित किया गया है? तो ये घोषित किया गया है एशिया को। ऑप्शन नंबर जो है बी सही उत्तर होगा। अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की पहली महिला वाइस चांसलर जो है कौन बनी है? तो ये बनी है दोस्तों professor Naima Khatun, option number C. सतहत्तरवें कांस फिल्म फेस्टिवल के ला सिनेप सेक्शन में चुने जाने वाली sunflowers were first ones to know कौन सी भारतीय फिल्म बन गई है? तो ये दोस्तों बन गया है आपका पहला ऑप्शन नंबर जो है आपका बारह का देखेंगे तो ए जो है सही होगा। आईपीएल के इतिहास में 200 विकेट लेने वाले पहले गेंदबाज कौन बने हैं?
तो ये बने हैं यजुवेंद्र चहल, जो कि ऑप्शन नंबर तेरह का देखेंगे तो सी सही उत्तर होगा। किस पश्चिम एशिया देश में पहली बार हिंदी में रेडियो का प्रसारण जो है किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा कुवैत, ऑप्शन नंबर ए। हाल ही में किस प्रसिद्ध भारतीय अभिनेता को वेल्स यूनिवर्सिटी द्वारा साहित्य में मानद डॉक्टरेट की उपाधि से सम्मानित किया गया है? इसका उत्तर हो जाएगा रामचरण, ऑप्शन नंबर जो है पंद्रह का सी होगा। भारत की सबसे बड़ी जलवायु घड़ी किस शहर में शुरू की गई है? तो ये शुरू किया गया है दिल्ली में, ऑप्शन नंबर देखेंगे तो सोलह का ए होगा। किस राज्य में परमवीर चक्र उद्यान का उद्घाटन दोस्तों किया गया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा तमिलनाडु में। कहाँ पर? तमिलनाडु में। किस प्रसिद्ध वैज्ञानिक को आर्यभट्ट पुरस्कार 2024 मिला है? आर्यभट्ट पुरस्कार 2024 मिला है तो ये दिया गया है डॉक्टर वावुलूरी सुब्बा सुब्बाराव को, है ना, Davuluri Subbarao, option number B right होगा। अमेरिका ने हाल ही में संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में किस देश को एक अलग राज्य के रूप में मान्यता देने के लिए प्रस्ताव को रोकने के लिए अपने वीटो शक्ति की इस्तेमाल किया है? आंसर हो जाएगा फिलिस्तीन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में किस राज्य में खोंगजोम दिवस दोस्तों मनाया गया है? तो ये मनाया गया है मणिपुर में, ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। गुजरात के किस लोकसभा सीट से बीजेपी उम्मीदवार मुकेश दलाल को निर्विरोध दोस्तों चुना गया है? आंसर हो जाएगा सूरत, ऑप्शन नंबर ए। भारत ने पहली बार किस देश को BrahMos super supersonic cruise missile missile जो है एयरपोर्ट एक्सपोर्ट किया है? मिसाइल जो है क्रूज मिसाइल एक्सपोर्ट किया है। तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा फिलिस्तीन होगा। क्या होगा आंसर? फिलिस्तीन, ऑप्शन नंबर सी। संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष की नवीनतम रिपोर्ट के अनुसार आगामी कितने वर्षों में भारत की जनसंख्या जो है दुगनी हो जाएगी? तो ये आपको हो जाएगा सतहत्तर वर्षों में, सतहत्तर वर्षों में, ऑप्शन नंबर सी। केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने प्रारंभिक बचपन देखभाल एवं शिक्षा के लिए राष्ट्रीय पाठ्यक्रम 2024 के लिए कौन सा पाठ्यक्रम जारी किया है? तो ये आपको हो जाएगा आधारशिला होगा, ऑप्शन नंबर ए होगा। हाल ही में कौन भारतीय नौसेना के नए जो प्रमुख बने हैं? नए प्रमुख कौन बने हैं? देखिए इसका ऑप्शन आपके सामने है, बताइए क्या होगा सही उत्तर। इसका सही आंसर आप देखेंगे 25 का, तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा Dinesh Kumar Tripathi, option number D. Bharat ने किस वर्ष तक मलबा है ना, मलबा मुक्त अंतरिक्ष मिशन हासिल करने का लक्ष्य रखा है? आंसर हो जाएगा 2030 तक, ऑप्शन नंबर ए। 14 अप्रैल को किस महान व्यक्ति की जयंती मनाई जाती है? तो ये हम मनाते हैं डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का, ऑप्शन नंबर जो है सी होगा। किस क्रिकेटर को हाल ही में वर्ष 2024 के लिए Wisden leading cricketer of the year के लिए के रूप में दोस्तों चुना गया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा पैट कमिंस और नेट साइवर ब्रंट, ऑप्शन नंबर आपका डी होगा। पांचवां टी ट्वेंटी डीफ आईपीएल का खिताब जो है किसने जीता है?
उत्तर हो जाएगा डी बैंगलोर बादशाह हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका जो है उनतीस का डी होगा। आगे क्वेश्चन, चर्चा में रहा ज्वालामुखी माउंट एरेबस जो है किस महाद्वीप में स्थित है? तो यह आपका अंटार्कटिका में है, ऑप्शन नंबर सी। अयोध्या में श्री राम सूर्य तिलक कार्यक्रम में किस भारतीय संस्थान ने अहम भूमिका निभाई है? तो यह हो जाएगा आपका इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ एस्ट्रोफिजिक्स हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी होगा। अगला प्रश्न है कि स्पेनिश पैरा बैडमिंटन चैंपियनशिप 2024 में भारत ने कितने पदक जीते हैं? देखिए भारत ने आप देखेंगे तो ये आपका 22 हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। किस बॉलीवुड अभिनेत्री को हालिया जारी टाइम मैगजीन की दुनिया के सौ सबसे सौ सबसे प्रभावशाली लोगों की सूची में शामिल किया गया है? तो ये आपको हो जाएगा आलिया भट्ट, ऑप्शन नंबर जो है तेईस का ए सही उत्तर होगा। साइबर क्राइम इंडेक्स 2024 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? देखिए भारत को देखेंगे तो स्थान मिला है दसवां, ऑप्शन नंबर ए। किर्गिस्तान में आयोजित एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2024 में भारत के पहलवानों ने कुल कितने पदक हासिल किए हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा नौ पदक। क्या होगा आंसर? नौ पदक, ऑप्शन नंबर बी होगा। दुनिया के सबसे व्यस्त एयरपोर्ट में दिल्ली एयरपोर्ट की रैंकिंग क्या है? देखिए दिल्ली एयरपोर्ट की रैंकिंग आप देखेंगे तो आपका दसवां हो जाएगा। क्या होगा? दसवां, ऑप्शन नंबर बी। ये पेरिस ओलंपिक जूरी में शामिल होने वाली पहली भारतीय कौन बनी है? देखिए पहली भारतीय कौन बनी है तो देख लेते हैं इसका ऑप्शन क्या है। इसका सही आंसर आप देखेंगे तो ऑप्शन हो जाएगा Bilkis Mir, option number A right होगा। किस भारतीय अभिनेत्री को हार्वर्ड विश्वविद्यालय ने South person of the year पुरस्कार 2024 से जो है सम्मानित किया है? इसका उत्तर हो जाएगा अवंतिका वंदपू, है ना, वंदनपू, ऑप्शन नंबर जो है डी होगा। हाइब्रिड पिच तकनीक का उपयोग करने वाला पहला यानी भारत का पहला जो है स्टेडियम कौन सा है? तो यह आपका स्टेडियम है धर्मशाला, ऑप्शन नंबर सी। भारत के किस राज्य में विश्व का सबसे बड़ा जो कि रिन्यूएबल जो आपका रिन्यूएबल एनर्जी पार्क जो है बनाया जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा गुजरात हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। हाल ही में स्पेस इंडिया ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर जो है नियुक्त किया है? आंसर हो जाएगा संजना सांघी, है ना, सांघी हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है कि आर्टेमिस समझौते में शामिल होने वाला उनतालीसवां देश कौन सा है? उनतालीसवां देश आप देखेंगे तो आपका स्लोवेनिया हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी होगा। टी ट्वेंटी क्रिकेट में 500 छक्के लगाने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? देखिए पहले भारतीय देखेंगे तो ये बने हैं रोहित शर्मा बने हैं। कौन बने हैं? रोहित शर्मा। किस देश ने Angara A five rocket launch किया है?
करेक्ट आंसर हो जाएगा रूस, ऑप्शन नंबर डी। अगला कि ब्लू ओरिजिन के अंतरिक्ष मिशन के द्वारा अंतरिक्ष यात्रा करने वाले पहले भारतीय कौन बनेंगे? देखिए पहले भारतीय देखेंगे तो ये बने हैं गोपीचंद थोटाकुरा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है 45 का बी होगा। किस देश के गणितज्ञ और कंप्यूटर वैज्ञानिक एवी विगडरसन को वर्ष 2023 के लिए ट्यूरिंग पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? आंसर हो जाएगा इजराइल हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी होगा। डॉक्टर मैलकम आदिशेषिया राष्ट्रीय पुरस्कार 2024 से जो है किससे सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया है professor Surinder S Jodhka, option number C सही होगा। हाल ही में जारी हुरुन ग्लोबल यूनिकॉर्न इंडेक्स 2024 के अनुसार यूनिकॉर्न के मामले में भारत जो है विश्व में किस स्थान पर है? तो भारत आपका है तीसरे स्थान पर, ऑप्शन नंबर सी। भारत और किस देश की सेना के मध्य जो है एक्सरसाइज दस्टलिक का आयोजन किया गया है? बताइए क्या होगा इसका सही आंसर? इसका सही आंसर देखेंगे तो आपका उज्बेकिस्तान हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी होगा। अंतर्राष्ट्रीय मानव अंतरिक्ष उड़ान दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो ये मनाते हैं 12 अप्रैल के दिन, ऑप्शन नंबर जो है बी होगा। डब्ल्यू एच ओ द्वारा हाल ही में जारी ग्लोबल हेपेटाइटिस रिपोर्ट 2024 के अनुसार कितने भारतीयों की मृत्यु जो है हेपेटाइटिस बी के कारण हुई है? तो ये हो जाएगा 2.9 करोड़ हो जाएगा, ए राइट आंसर होगा। चर्चा में रहा क्योंकि बेपी कोलंबो मिशन किन दो अंतरिक्ष एजेंसी की संयुक्त परियोजना है? तो ये आपका है ईएसए और जाक्सा का है, ऑप्शन नंबर ए होगा। गणगौर उत्सव 2024 तक, सॉरी 2024 का आयोजन जो है किस राज्य में किया गया है? तो ये दोस्तों आपका किया गया है आपका राजस्थान में गणगौर उत्सव। आगे हमारा प्रश्न है किस देश ने 8 अप्रैल 2024 को जिग नामक एक नई स्वर्ण समर्थित मुद्रा जो है लॉन्च किया है? आंसर हो जाएगा जिम्बाब्वे होगा, ऑप्शन नंबर डी। 9 अप्रैल 2024 को किस राज्य में उगादी महोत्सव दोस्तों आपका मनाया गया है? उगादी महोत्सव तो देखिए ये आपका मनाया गया है, आप देखेंगे तो आपका आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और तेलंगाना उपयुक्त में से आपका जो है सब सही उत्तर होगा। हाल ही में चर्चा में रहा जो है सेनकाकू द्वीप किस महासागर में स्थित है? किस महासागर में स्थित है? तो ये आपको देखने को मिलता है प्रशांत महासागर में, ऑप्शन नंबर सी होगा। सोलहवें वित्त आयोग का पूर्वकालिक सदस्य जो है कौन बने हैं? आंसर हो जाएगा मनोज पांडा, ऑप्शन नंबर जो है बी सही उत्तर होगा। ग्लोबल फॉरेस्ट वॉच रिपोर्ट द्वारा रिपोर्ट के अनुसार वर्ष दो हज़ार से लेकर दो हज़ार तेईस तक भारत में कितना वृक्ष जो है क्षेत्र कम हुआ है? आंसर हो जाएगा 2.33 मिलियन हेक्टेयर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी होगा। चुनाव आयोग ने मतदाताओं को प्रोत्साहित करने के लिए किस अभिनेता को अम्बेसडर जो है नियुक्त किया है? तो ये बनाया गया है आयुष्मान खुराना को, ऑप्शन नंबर दोस्तों देखेंगे तो ए जो है सही उत्तर होगा। 8 अप्रैल 2024 को किस मंत्रालय द्वारा भारत में पहली बार त्रिसेवा सम्मेलन परिवर्तन चिंतन जो है आयोजित किया गया है?
सही उत्तर आपका जो है साठ का देखेंगे तो आपका रक्षा मंत्रालय होगा, ऑप्शन नंबर सी। 22 अप्रैल 2024 को किस थीम के साथ विश्व पृथ्वी दिवस मनाया गया है? देखिए विश्व पृथ्वी दिवस मनाया गया है, देख लेते हैं इसका ऑप्शन क्या है। इसका सही आंसर आप देखेंगे तो आपका प्लानेट वर्सेस प्लास्टिक्स हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। लक्षद्वीप में शाखा खोलने वाला पहला निजी बैंक जो है कौन बन गया है? तो ये बन गया दोस्तों HDFC bank, option number B. Paris Olympic 2024 के लिए क्वालिफाई करने वाला एकमात्र भारतीय भारोत्तोलन जो है कौन है? आंसर हो जाएगा मीराबाई चानू, ऑप्शन नंबर जो है आपका बी होगा। 16 से 18 अप्रैल तक विश्व भविष्य ऊर्जा शिखर सम्मेलन 2024 का सोलहवां संस्करण जो है कहाँ आयोजित किया गया है? तो देखिए सिक्सटी फोर का आंसर आप देखेंगे तो आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, संयुक्त अरब अमीरात होगा, डी सही होगा। सात अप्रैल को किस विषय के साथ विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया गया है? उत्तर होगा मेरा स्वास्थ्य मेरा अधिकार, मेरा स्वास्थ्य मेरा अधिकार होगा। आगे के किस देश ने राष्ट्रमंडल खेल 2026 की मेजबानी से इनकार कर दिया है? तो दोस्तों ये कर दिया है आपका सिंगापुर ने इनकार कर दिया है। विश्व डोपिंग रोधी एजेंसी, एक सेकेंड, विश्व डोपिंग रोधी एजेंसी वाडा की रिपोर्ट के अनुसार 2022 में सबसे अधिक डोपिंग के मामलों की संख्या जो है किस देश में पाई गई है? तो ये कौन से देश में पाया गया बताइएगा। तो देखिए सबसे अधिक देखेंगे तो आपका भारत हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। एक अप्रैल 2024 को किन दो देशों ने उन्नत कृत्रिम बुद्धिमत्ता सुरक्षा प्रशिक्षण पर एक समझौता किया है? तो ये आपका अमेरिका और ब्रिटेन होगा, अमेरिका और ब्रिटेन। भारत के पहले private submetre resolution surveillance satellite को किसने जो है लॉन्च किया है? आंसर हो जाएगा टाटा एडवांस सिस्टम लिमिटेड हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी होगा। इजराइल ने ईरानी हमले रोकने के बाद अपने डिफेंस ऑपरेशन का नाम जो है क्या दिया है? नाम दिया है दोस्तों आयरन शील्ड नाम दिया है। क्या नाम दिया है? आयरन शील्ड, ऑप्शन नंबर देखेंगे तो ए राइट होगा। 4 अप्रैल 2024 को नाटो का कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया है? जो आपका स्थापना दिवस मनाया गया है यह आपको हो जाएगा पचहत्तरवां, option number C. Miami Open tennis 2024 में पुरुष एकल का खिताब जो है किसने जीता है? ये आपको हो जाएगा जानिक सिनर, जानिक सिनर। हाल ही में शुरू किए गए चिराग योजना का संबंध जो है किस राज्य से है? चिराग योजना जो इसका संबंध है आपका हरियाणा से है। किससे है दोस्तों? हरियाणा से, ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर होगा। चलिए अगला हमारा क्वेश्चन है, विश्व बैंक ने वित्त वर्ष दो हज़ार चौबीस पच्चीस के लिए भारत की जीडीपी वृद्धि दर कितना प्रतिशत जो है रहने का आकलन किया है? तो ये आपका हो जाएगा 6.6 प्रतिशत हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए होगा। 2024 में कितने भारतीयों को मरणोपरांत भारत रत्न प्रदान किया गया है? तो ये आपको हो जाएगा चार, ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर होगा। किस राज्य के तिरंगा बर्फी और ढलुआ मूर्ति को जी I tag दोस्तों दिया गया है?
आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। क्या होगा? उत्तर प्रदेश। विश्व का पहला परमाणु ऊर्जा शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित दोस्तों किया गया है? सतहत्तर का आंसर देखेंगे तो आपका बेल्जियम हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो है सतहत्तर का ए सही उत्तर होगा। किस भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान द्वारा कैंसर के लिए भारत की पहली घरेलू जीन थेरेपी जो है लॉन्च की गई है? तो ये आपका आईआईटी बॉम्बे होगा। क्या होगा आंसर? आईआईटी बॉम्बे। चर्चा में रहा कच्चाथीवू द्वीप भारत और किस देश के मध्य जो है स्थित है? तो ये आपको देखने को मिलता है, देखेंगे तो ये आपका श्रीलंका हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो है ए सही उत्तर होगा। खबरों में रहा खबरों में रहा मुस्त लिखा गया है मुस्क बुज्जी किसकी एक किस्म है? किसकी एक किस्म है? तो ये आपका चावल का हो जाएगा। क्या होगा? चावल का। इंटरनेशनल चेस फेडरेशन द्वारा हाल ही में जारी रैंकिंग के अनुसार अप्रैल 2024 में भारत के सबसे शीर्ष जो है शतरंज खिलाड़ी कौन बने हैं? तो दोस्तों ये बने हैं अर्जुन एरिगासी हो जाएगा, ए जो है सही उत्तर होगा। किस टीम ने छप्पनवीं राष्ट्रीय खो खो चैंपियनशिप दो हज़ार तेईस चौबीस में महिला और पुरुष का खिताब जो है जीता है कौन? तो ये आपका महाराष्ट्र हो जाएगा, ए जो है सही उत्तर होगा। भारत ने किस देश में सितवे बंदरगाह को संचालित किया है? आंसर हो जाएगा म्यांमार। ऑप्शन नंबर जो है आपका डी सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है कि मेनिनजाइटिस के टीका मेनिनजाइटिस के लिए टीका लगाने वाला पहला देश कौन सा है? जो पहला देश है ये आपका नाइजीरिया है। कौन है दोस्तों? नाइजीरिया। खाद्य अवशिष्ट सूचकांक रिपोर्ट 2024 किस संस्था द्वारा जारी की गई है? तो ये आपका जारी किया गया है यूनेप के द्वारा, ऑप्शन नंबर बी होगा। कौन सा देश आंशिक रूप से यूरोप के शेंगेन क्षेत्र में शामिल हुआ है? बताइए क्या होगा आंसर इसका। देखिए इसका सही आंसर देखेंगे तो ये आपका बुल्गारिया हो जाएगा और रोमानिया होगा, यानी ऑप्शन नंबर डी। हाल ही में किसने जो है नवीकरणीय ऊर्जा श्रेणी क्षेत्र में स्कॉच ईएसजी पुरस्कार 2024 जो है हासिल किया है? तो ये आपका आरईसी लिमिटेड हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। एक अप्रैल 2024 को किस राज्य ने अपना 89वां जो है स्थापना दिवस मनाया है? इसका उत्तर हो जाएगा दोस्तों, देखेंगे तो सही उत्तर हो जाएगा आपका उड़ीसा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है सी सही उत्तर होगा उड़ीसा। हाल ही में खबरों में रहा इराह क्या है? देखिए इराह देखेंगे तो ये एक प्रकार से एआई आधारित फिल्म है, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है कि जूडिथ जूडिथ सुमिनवा तुलुका किस अफ्रीकी देश की पहली महिला जो है प्रधानमंत्री बनी है? इनका नाम है, तो ये आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी कांगो जो है सही उत्तर होगा। चर्चित भोजशाला और कमाल मौला मस्जिद जो है किस राज्य में स्थित है?
तो ये आपको मध्य प्रदेश में देखने को मिलता है, ऑप्शन नंबर बी। नई दिल्ली में आयोजित किए गए हॉकी इंडिया अवार्ड 2023 में किसे player of the year award से सम्मानित किया गया है? देखिए आपका हो जाएगा हार्दिक सिंह और सलीमा टेटे, ऑप्शन नंबर जो है डी राइट आंसर होगा। एक अप्रैल 2024 को आरबीआई का कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया है? तो ये मनाया गया है नब्बेवां, ऑप्शन नंबर सी होगा। वित्तीय वर्ष तेईस चौबीस में भारत का कुल रक्षा निर्यात जो है कितना रहा है? तो ये रहा है दोस्तों इक्कीस हजार तिरासी करोड़ रुपया हो जाएगा, सी सही उत्तर होगा। किस राज्य के पाली जिले में दुनिया के पहले ओम आकार के मंदिर का उद्घाटन दोस्तों किया गया है? सही उत्तर हो जाएगा राजस्थान, ऑप्शन नंबर बी। दुबई के प्रसिद्ध मैडम तुसाद संग्रहालय में किस तेलुगु अभिनेता की मोम की प्रतिमा स्थापित कर उन्हें जो है सम्मानित किया गया है? आंसर हो जाएगा अल्लू अर्जुन। क्या होगा answer? Allu Arjun, option number C. भारतीय नौसेना ने ऑपरेशन संकल्प के तहत किस ईरानी जहाज और तेईसवीं पाकिस्तानी नागरिक नागरिकों के चालक दल को लुटेरे से बचाया है? तो ये आपको हो जाएगा अल कंबर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। यूएनडीपी द्वारा जारी तीसरी खाद्य अवशिष्ट है ना अपशिष्ट सूचकांक रिपोर्ट दो हज़ार चौबीस के अनुसार विश्व की प्रति व्यक्ति भोजन बर्बादी कितनी है? देखिए इसका आंसर आप देखेंगे तो अंठानवे का जो सही उत्तर हो जाएगा आपका 79 केजी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका किलोग्राम है ना, ऑप्शन नंबर दोस्तों आपका डी सही उत्तर होगा। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन आईएलओ और मानव विकास संस्थान आईएचडी द्वारा जारी भारत रोजगार रिपोर्ट 2024 के अनुसार भारत के कितने प्रतिशत युवा बेरोजगार हैं? तो इसका उत्तर आप देखेंगे तो आपका तिरासी प्रतिशत हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। किस राज्य के जापी एक पारंपरिक शंक्वाकार टोपी को जीआई टैग प्रदान किया गया है? तो ये आपका असम हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। हाल ही में पहला वैश्विक असमानता अनुसंधान पुरस्कार से असमानता अनुसंधान पुरस्कार से किसे जो है सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया आपका दोस्तों देखेंगे तो आपका जेम्स बॉयस और बीना अग्रवाल, ऑप्शन नंबर आपका डी सही उत्तर होगा। जल संसाधन नियंत्रण पट लॉन्च करने वाला पहला राज्य कौन बन गया है? तो ये जो पहला राज्य है ये आपका राजस्थान है। कौन है दोस्तों? Rajasthan, option number A. कहाँ में फंसे भारतीयों को निकालने के लिए हाल ही में ऑपरेशन इंद्रावती जो है शुरू किया गया है? ऑपरेशन इंद्रावती, तो ये हो जाएगा आपका Haiti, option number A right होगा। हाल ही में किस राज्य के छह स्थलों को यूनेस्को की सूची में अस्थायी रूप से शामिल किया गया है? अस्थायी रूप से शामिल किया गया है, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा मध्य प्रदेश होगा। क्या होगा आंसर? मध्य प्रदेश। एबेल पुरस्कार 2024 से जो है किससे सम्मानित किया गया है?
आंसर हो जाएगा दोस्तों मिशेल टेलाग्रेंड हो जाएगा। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो डी राइट होगा। चलिए नेक्स्ट हम क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला कि नेपाल के किस शहर को पर्यटन राजधानी बनाने की घोषणा की गई है? तो ये आपका शहर है Pokhara, option number C. World happiness report 2024 में भारत एक देशों की सूची में औसतन जो है कितने स्कोर के साथ 126वें स्थान पर है? तो ये आपका स्कोर 4.1 होगा। क्या होगा? स्कोर 4.1। मलयालम भाषा के प्रसिद्ध कवि प्रभा वर्मा को उनके किस कृति के लिए जो है प्रतिष्ठित तैंतीसवें सरस्वती सम्मान दो हज़ार तेईस के दोस्तों आपका तेईस के लिए दिया गया है? तो इसका उत्तर आप देखेंगे तो आपको रौद्र सात रौद्र सात्विकम हो जाएगा, option number C. I Q air द्वारा जारी वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट दो हज़ार तेईस में प्रदूषण के मामले में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? देखिए पोल्यूशन के मामले में आप देखेंगे तो ये आपका तीसरा स्थान प्राप्त हुआ है, ए जो है सही उत्तर हो जाएगा। किसे वर्ष दो हज़ार चौबीस का संगीत कलानिधि पुरस्कार दिया गया है? तो ये दिया गया है टी एम कृष्णा को, ऑप्शन नंबर सी। अगला कि वुमेन्स प्रीमियम लीग 2024 का खिताब जो है किस टीम ने जीता है? आंसर हो जाएगा रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर यानी आरसीबी। हाल ही में किन्हें जो है महाराष्ट्र गौरव पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? आंसर हो जाएगा उमा रेले। क्या होगा answer? Uma Rele, option number B होगा। किस महिला क्रिकेटर को फरवरी 2024 के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला है? तो ये दोस्तों मिला है एनाबेल सदरलैंड जो कि ऑस्ट्रेलिया के हैं। ऑस्कर अवार्ड 2024 में किसे जो है बेस्ट फिल्म का पुरस्कार मिला है? तो ये मिला है ओपेनहाइमर को, ऑप्शन नंबर जो है सी सही होगा। नेक्स्ट हमारा कि 10 मार्च को सीआईएसएफ ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? तो ये आपका हो जाएगा पचपनवा स्थापना दिवस। कौन सा यूरोपीय देश नाटो का बत्तीसवां सदस्य देश बना है? तो ये बना है स्वीडन, ऑप्शन नंबर बी। गर्भपात को संवैधानिक अधिकार देने वाला दुनिया का पहला देश कौन बना है? तो ये दोस्तों बना है फ्रांस बना है, ठीक है, फ्रांस बना है, याद रखिएगा। किस शहर में भारत का पहला डॉल्फिन रिसर्च जो है सेंटर खुला है? इसका आंसर आप देखेंगे तो देखिए 18 का उत्तर हो जाएगा आपका पटना यानी बिहार में खुला है। सीमा सुरक्षा बल यानी बीएसएफ की पहली महिला स्नाइपर जो है कौन बनी है? तो ये बनी है Suman Kumari, option number D होगा। भारत निर्वाचन आयोग ने किस राज्य में मिशन फोर फोर फोर्टीन अभियान जो है शुरू किया है? आंसर हो जाएगा Himachal Pradesh, option number A. 22 मार्च को किस राज्य ने अपना 112वां स्थापना दिवस मनाया है? 112वां स्थापना दिवस मनाया है। तो इसका सही उत्तर आप देखेंगे 21 का, तो आपको हो जाएगा बिहार होगा। क्या होगा answer? Bihar, option number A. वर्ष 2024 का महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार जो है किसे दिया गया है? देखिए महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार देखेंगे तो ये आपका ऑप्शन नंबर दोस्तों आपका सी सही उत्तर होगा। सी में हम देख लेते हैं डॉक्टर प्रदीप महाजन।
चलिए आगे देख लेते हैं। अगला हमारा है कि भारत के नए लोकपाल जो है अध्यक्ष कौन बने हैं? लोकपाल अध्यक्ष, तो तेईस का आंसर आपको हो जाएगा ए एम खानविलकर हो जाएगा, option number C. Ranji trophy दो हज़ार तेईस चौबीस का खिताब जो है किस टीम ने जीता है? ये आपका मुंबई हो जाएगा, सी जो है सही उत्तर होगा। हाल ही में किस देश के जेद्दा के अल जवाहरा में दुनिया की पहली थ्री डी प्रिंटेड मस्जिद का अनावरण किया गया है? आंसर हो जाएगा सऊदी अरब होगा। क्या होगा? सऊदी अरब। किस शहर में दुनिया की पहली वैदिक घड़ी जो है स्थापित की गई है? वैदिक घड़ी, तो ये स्थापित किया गया है उज्जैन यानी मध्य प्रदेश होगा, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है कि रैंगपो स्टेशन नाम से भारत के किस राज्य के पहले रेलवे स्टेशन की आधारशिला रखी गई है? आधारशिला रखी गई है तो देखिए ये आपका सिक्किम हो जाएगा। क्या होगा? सिक्किम। हाल ही में जारी अंतर्राष्ट्रीय हॉकी फेडरेशन रैंकिंग में भारतीय पुरुष और महिला हॉकी टीम क्रमशः जो है किस स्थान पर है? कौन से स्थान पर है? तो ये आपका चौथे और ना सॉरी चौथे और नौवे, ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। हरियाणा के नए मुख्यमंत्री के रूप में किसे चुना गया है? तो ये चुना गया दोस्तों नायब सैनी को, ऑप्शन नंबर ए होगा। हाल ही में चर्चा में रहा जो है पाउंडे डिक्लेरेशन किससे जो है आपका संबंधित है? तो ये आपका संबंध रखता है आपका मलेरिया रोग से है। किससे है? मलेरिया रोग से। 22 मार्च को किस थीम के साथ जो है विश्व जल दिवस मनाया गया है? विश्व जल दिवस मनाया गया है तो ये आपका water for prosperity and peace होगा, ऑप्शन नंबर ए। यूएनडीपी द्वारा जारी लैंगिक समान असमानता सूचकांक 2022 में भारत zero point zero point four three seven अंक के साथ जो है एक सौ तिरानवे देशों में कौन से स्थान पर है? तो ये आपको हो जाएगा एक सौ आठ में, ऑप्शन नंबर ए होगा। हाल ही में खबरों में रहा ब्लू लाइन किन दो देशों के बीच सीमा का निर्धारण दोस्तों करता है? तो ये हो जाएगा लेबनान और इजराइल होगा, option number B. Paris Olympic 2024 में भारत के ध्वजवाहक जो है किसे चुना गया है? भारत के ध्वजवाहक दोस्तों किसे चुना गया है? तो ये रहा आपके सामने ऑप्शन, बताइए। तो ये आपका शरद कमल हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है आपका बी सही उत्तर होगा, शरद कमल। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद ने कृषि क्षेत्र में नई तकनीक के लिए किसके साथ जो है समझौता किया है? आंसर आपका हो जाएगा दोस्तों धानुका एग्रीटेक लिमिटेड हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है सी होगा। 22 मार्च इसरो ने री रीयूजेबल लॉन्च व्हीकल के लैंडिंग मिशन की सफल टेस्टिंग जो है किया है, इसे क्या नाम दिया गया है? देखिए नाम देखेंगे तो आपका हो जाएगा दोस्तों पुष्पक हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए होगा। हाल ही में F double S A I ने देश के कितने जेलों को ईट राइट कैंपस के रूप में प्रमाणित किया है?
तो इसका सही उत्तर आप देखेंगे सैंतीस का तो आपको हो जाएगा सौ, option number D. IQ Air द्वारा जारी वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट 2023 की छठी वार्षिक रिपोर्ट के अनुसार बिहार का कौन सा शहर जो है वैश्विक स्तर पर सबसे प्रदूषित है? तो ये आपको हो जाएगा बेगूसराय, ऑप्शन नंबर सी। चौथे शंघाई सहयोग संगठन स्टार्टअप फोरम कहाँ दोस्तों आपका आयोजित हुआ है? तो ये आपका जो आयोजित हुआ है आप देखेंगे तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा आपका नई दिल्ली में, option number C. PM Modi द्वारा स्टार्ट स्टार्टअप महाकुंभ का आयोजन जो है कहाँ पर किया गया है? तो ये किया गया है भारत मंडपम नई दिल्ली में, ऑप्शन नंबर जो है आपका बी होगा। वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2024 के अनुसार दुनिया का सबसे खुशहाल देश जो है कौन सा है? तो ये आपको हो जाएगा फिनलैंड हो जाएगा, सी जो है सही उत्तर होगा। हाल ही में खाद्य और प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय का अतिरिक्त प्रभार जो है किसे दिया गया है? करेक्ट आंसर आपको हो जाएगा Kiren Rijiju, option number D. ISRO ने गगनयान क्रू की सहायता हेतु कौन सा ऐप लॉन्च किया है? देखिए ऐप की बात करते हैं तो ये आपका सखी हो जाएगा। क्या होगा आंसर? सखी। भारत और किस देश के बीच जो है एक्सरसाइज टाइगर ट्रायम्फ 24 का आयोजन विशाखापट्टनम में किया गया है? देखिए विशाखापट्टनम में दोस्तों किया गया है तो ये आपका यूएसए हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। किस राज्य की पुलिस ने अपराधियों पर नकेल कसने के लिए अत्याधुनिक डिजिटल प्लेटफॉर्म त्रिनेत्र ऐप 2.0 जो है लॉन्च किया है? आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर देखेंगे तो सी जो है सही उत्तर हो जाएगा, यानी उत्तर प्रदेश होगा, उत्तर प्रदेश। हाल ही में कौन भारतीय मूल की महिला विश्व बैंक के वैश्विक पर्यावरण सुविधा की प्रथम महिला जो है डायरेक्टर बनी है? उत्तर हो जाएगा Geeta Batra, option number C. Bharat निर्वाचन आयोग ने राष्ट्रीय दिव्यांगजन आइकन के रूप में जो है किसे चुना है? उत्तर हो जाएगा शीतल देवी, ऑप्शन नंबर जो है ए सही उत्तर होगा, शीतल देवी। किस राज्य सरकार ने हाल ही में जो कि अहमदनगर जिले का नाम बदल करके अहिल्यानगर कर दिया है? अहिल्यानगर कर दिया है। तो इसका उत्तर आप देखेंगे तो देखिए 48 का उत्तर आपका महाराष्ट्र हो जाएगा, option number A. PV Narasimha Rao memorial award जो है किससे प्रदान किया गया है? किसे प्रदान किया गया है? तो ये आपका रतन टाटा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है ए सही उत्तर होगा। 16 मार्च 2024 को चुनाव आयोग ने लोकसभा चुनाव 2024 के कार्यक्रम की घोषणा किया है। यह कितने फेज में आयोजित किया जाएगा? ये आपका सात फेज में किया जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। चालू वित्त वर्ष तेईस चौबीस के अक्टूबर दिसंबर तिमाही के दौरान भारतीय अर्थव्यवस्था जो है कितने प्रतिशत दोस्तों आपका वृद्धि दर्ज किया है? आंसर हो जाएगा 8.4 प्रतिशत हो जाएगा, ऑप्शन नंबर देखेंगे तो आपका सी जो है सही उत्तर होगा। किस राज्य से संबंधित माजुली मास्क को जीआई टैग मिला है? तो ये आपका असम हो जाएगा, ऑप्शन नंबर देखेंगे तो डी होगा। मानव विकास सूचकांक 2023-24 में भारत की रैंकिंग क्या है?
तो देखिए ये आपको हो जाएगा एक सौ चौंतीसवां रैंक हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका डी सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है कि तमिल लिखा गया है तमिलिसाई सुंदर राजन के तेलंगाना के राज्यपाल पद से इस्तीफा देने के बाद किस राज्य के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन को तेलंगाना का अतिरिक्त प्रभार दोस्तों दिया गया है? तो ये आपका हो जाएगा झारखंड, ऑप्शन नंबर सी। नीति आयोग किसके सहयोग से फ्रंटियर टेक्नोलॉजी लैब्स जो है लॉन्च किया है? तो ये आपका मेटा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है ए सही उत्तर होगा मेटा। चलिए आगे देखेंगे, हाल ही में किस राज्य सरकार ने युवा उद्यमियों को सशक्त बनाने के लिए युवा उद्यमी विकास अभियान शुरू किया है? तो ये आपका उत्तर प्रदेश हो जाएगा, option number D right answer होगा यूपी। नए चुनाव आयुक्त के रूप में जो है दोस्तों किसे चुना गया है? तो ये चुना गया आपका देखेंगे तो सुखबीर संधू और Gyanesh Kumar, option number D. Prasar Prasar Bharati के नए समाचार साझाकरण प्लेटफार्म जो है बी पी बी शब्द को किसने लॉन्च किया है? आंसर हो जाएगा अनुराग ठाकुर, ऑप्शन नंबर जो है डी होगा। पाकिस्तान के चौदहवें राष्ट्रपति के रूप में किसने जो है शपथ लिया है? आंसर हो जाएगा आसिफ अली जरदारी होगा, ऑप्शन नंबर बी। भारतीय बैंक संघ के नए चेयरमैन कौन बने हैं? देखिए चेयरमैन देखेंगे तो ये बने हैं एम वी राव बने हैं, ऑप्शन नंबर डी होगा। भारत की पहली automobile in plant railway siding project का उद्घाटन जो है किस राज्य में किया गया है? तो ये किया गया है गुजरात में, option number C. Global resources outlook outlook report किसके द्वारा जो है जारी की जाती है? तो ये आपका जारी होता है आपका यूएनईपी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए होगा। अगला प्रश्न है कि साइमन हैरिस किस यूरोपीय देश के सबसे युवा प्रधानमंत्री बने हैं? सबसे युवा प्रधानमंत्री बने हैं तो ये आपका आयरलैंड होगा। क्या होगा? आयरलैंड। हाल ही में sir Richard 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 Hadlee medal से किसे जो है सम्मानित किया गया है? उत्तर हो जाएगा रचिन रविंद्रन, ऑप्शन नंबर आपका बी सही उत्तर होगा। अगला कि सिपरी की रिपोर्ट के अनुसार 2019 से 23 के बीच दुनिया का शीर्ष हथियार आयातक देश जो है कौन सा है? तो ये आपका अपना भारत हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में बिचेत किस राज्य का सत्ताईसवां जिला बन गया है? तो सत्ताईसवां जिला देखेंगे तो आपका अरुणाचल प्रदेश हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है आपका सी सही होगा। पीएम मोदी ने भारत के पहले कॉमर्शियल सेमीकंडक्टर फैब्रिक फैब्रिकेशन सर्विस की आधारशिला जो है कहाँ पर रखी है? तो ये आपका हो जाएगा गुजरात हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी होगा। प्रधानमंत्री मोदी ने किस राज्य में कोचरब आश्रम का जो है दोस्तों उद्घाटन किया है? तो ये आपको गुजरात हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है सी होगा। अभ्यास जो कि कटलेस एक्सप्रेस 2024 का आयोजन जो है किस देश में किया गया है?
तो देख लेते हैं इसका आंसर क्या होगा। देखिए इसका आंसर आप देखेंगे तो ये आपका ऑप्शन नंबर आपका सेशल्स हो जाएगा, सी जो है सही उत्तर होगा। थोड़ा सा दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन जो है ब्लर है, बाकी आपको आगे क्लियर मिलेगा, एकदम क्लीन दिखेगा। इकहत्तर मिस वर्ल्ड 2024 का खिताब जीतने वाली क्रिस्टीना प्रिचकोवा किस देश की हैं? तो ये आपको देखने को मिलती है चेक रिपब्लिक की, ऑप्शन नंबर डी होगा। भारत के किस राज्य में दुनिया के सबसे लंबे ट्विन लेन टनल का उद्घाटन जो है किया गया है, कहाँ पे? तो ये किया गया है अरुणाचल प्रदेश में, ऑप्शन नंबर जो है आपका डी होगा। Miss world humanitarian humanity humanitarian है ना, ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों ये जो सम्मानित किया गया आप देखेंगे तो आपका Nita Ambani, option number A. Bharat की तीनों सेनाओं का संयुक्त अभ्यास भारत शक्ति का आयोजन कहाँ किया गया है? तो ये किया गया है जैसलमेर में, ऑप्शन नंबर सी होगा। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन में नया सदस्य जो है कौन बन गया है? तो ये बना है दोस्तों पनामा बना है। कौन बना है? पनामा। हाल ही में किस देश से संबंधित खिलाड़ी नील वैगनर ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लिया है? देखिए अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से दोस्तों आपका संन्यास लिया है, तो 75 का देखेंगे New Zealand, option number B. Oscar award 2024 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड जो है किसने जीता है? उत्तर हो जाएगा आ, किलियन, है ना, Cillian Murphy, option number B. राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने किसे राज्यसभा के लिए जो है मनोनीत किया है? आंसर हो जाएगा आपका Sudha Murty, option number C. हाल ही में किस देश ने अपनी मुद्रा का अवमूल्यन किया है? यह आपका मिस्र हो जाएगा। क्या होगा आंसर? मिस्र। राष्ट्र राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव 2024 में जो है प्रथम पुरस्कार किसने जीता है? सही आंसर आपको हो जाएगा Yatin Bhaskar Duggal, option number B. भारतीय नौसेना ने लक्षद्वीप के किस द्वीप पर अपने नए बेस की स्थापना की है? आंसर हो जाएगा मिनिकॉय द्वीप, ऑप्शन नंबर ए। भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो का उद्घाटन पीएम मोदी ने किस स्थान पर किया है? यह किया है दोस्तों पश्चिम बंगाल में। कहाँ पर? पश्चिम बंगाल में, याद रखिएगा। अगला कि सांसद खेल महाकुंभ 3.0 का आयोजन किस शहर में किया है? तो यह किया गया आपका बिलासपुर में, ऑप्शन नंबर ए। भारत के पहले स्मॉल स्केल एलएनजी यूनिट का उद्घाटन जो है किस राज्य में किया गया है? तो यह किया गया है मध्य प्रदेश में, ऑप्शन नंबर सी होगा। अगला प्रश्न है कि स्टेनलेस स्टील सेक्टर में भारत के पहले ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट की स्थापना कहाँ पर की गई है? तो यह किया गया है हिसार में। दोस्तों याद रखिएगा हिसार में। हाल ही में M I R V technology के साथ किस मिसाइल का सफल प्रशिक्षण किया गया है?
आंसर हो जाएगा अग्नि फाइव, ऑप्शन नंबर देखेंगे तो बी होगा। किस राज्य में विधवा पुनर्विवाह प्रोत्साहन योजना जो है शुरू किया गया है? करेक्ट आंसर आपको हो जाएगा झारखंड होगा। क्या होगा? Jharkhand. Asian river rafting championship का आयोजन कहाँ पर किया गया है? उत्तर हो जाएगा शिमला में। दोस्तों याद रखिएगा शिमला में। किस राज्य के आदिवासी पोशाक रिसा को जीआई टैग दिया गया है? उत्तर हो जाएगा त्रिपुरा हो जाएगा, याद रखिएगा त्रिपुरा। समुद्री अभ्यास समुद्र लक्ष्मण भारत और किस देश के बीच जो है आयोजित किया गया है? तो यह किया गया है मलेशिया के बीच में, भारत और मलेशिया। केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने किस राज्य में जनजातीय संस्कृति और विरासत के संरक्षण और संवर्धन केंद्र की आधारशिला रखी है? आंसर आप देखेंगे तो उत्तर आपका हो जाएगा Jharkhand, option number B. Aditi योजना जो है किस क्षेत्र से संबंधित है? तो ये आपका है रक्षा क्षेत्र से, ऑप्शन नंबर सी। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने international bill bill international big cat allowance के लिए कितने करोड़ जो है रुपए मंजूर किए हैं? तो ये किया गया एक सौ पचास करोड़, ऑप्शन नंबर बी होगा। देश का पहला सेमीकंडक्टर फैब जो है किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? तो ये जो आपका स्थापित किया जाएगा आप अच्छे से याद रखिएगा, गुजरात में स्थापित किया जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका जो है डी सही उत्तर होगा। भारत के पहले स्वदेशी हरित हाइड्रोजन अंतर्देशीय जलमार्ग जहाज को किस राज्य में लॉन्च किया गया है? तो ये लॉन्च किया गया है तमिलनाडु में, ऑप्शन नंबर सी। किस भारतीय को ब्रिटेन के किंग चार्ल्स तृतीय द्वारा मानद नाइटहुड से सम्मानित किया गया है? उत्तर हो जाएगा Sunil Bharti Mittal, option number B सही उत्तर होगा। पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के लिए कितने करोड़ रुपए जो है मंजूर किए गए हैं? तो ये किया गया है पचहत्तर हजार करोड़, ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में डेंगू बुखार के तेजी से बढ़ते मामलों के कारण जो है किस देश ने स्वास्थ्य आपातकाल की घोषणा किया है? स्वास्थ्य आपातकाल की, तो ये आपका पेरू हो जाएगा, ए जो है सही उत्तर होगा। चुनाव आयोग ने किसके साथ मिल सॉरी चुनाव आयोग ने किसके साथ किसके साथ मिलकर के मेरा पहला वोट देश के लिए अभियान शुरू किया है? यहाँ पर टाइप मिस्टेक है। तो देखिए अंठानवे का देखेंगे तो ये आपका शिक्षा मंत्रालय होगा, option number B. Gaganyaan mission के लिए कितने अंतरिक्ष यात्रियों को नामित किया गया है? उत्तर हो जाएगा चार, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट इतिहास में सबसे तेज शतक का रिकॉर्ड जो है किस खिलाड़ी ने बनाया है? इसका आंसर देखेंगे तो आपका जॉन निकोल लॉफ्टी ईटन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। हाल ही में किस विश्वविद्यालय को यूजीसी से श्रेणी वन का दर्जा मिला है?
तो ये मिला है दोस्तों बिहार केंद्रीय विश्वविद्यालय, ऑप्शन नंबर डी। किस देश के फोटोग्राफर एलेक्स डॉसन ने under water photographer of the year 2024 का जो है पुरस्कार जीता है? तो ये आपका स्वीडन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। हाल ही में बिहार के किस जिले में राज्य का पहला रिवर फ्रंट का शिलान्यास दोस्तों किया गया है? इसका उत्तर देखें तो आपका भोजपुर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका बी सही उत्तर होगा। भारत के किस प्रसिद्ध स्टेडियम का नाम बदल करके निरंजन शाह स्टेडियम रखा गया है? तो ये आपका हो जाएगा Saurashtra cricket stadium, option number जो है बी सही उत्तर होगा। खेलो इंडिया विंटर गेम का चौथा संस्करण जो है दोस्तों कहाँ आयोजित किया गया है? इसका सही आंसर आपका हो जाएगा पाँचवें का ऑप्शन नंबर देखेंगे तो ये हो जाएगा जम्मू कश्मीर हो जाएगा, आप अच्छे से याद रखिएगा। चलिए आगे देख लेते हैं। अगला है कि वैज्ञानिक अनुसंधान के लिए जी डी बिरला पुरस्कार जीतने वाली पहली महिला वैज्ञानिक जो है कौन बनी है? तो ये बनी है Aditi Sen Dey, option number D. हाल ही में कौन भारत की पहली महिला जो है पिच क्यूरेटर बनी है? इसका उत्तर आपका हो जाएगा दोस्तों जैन लिखा गया है Jenthisa Kalyan, option number A होगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, वर्ष 2024 के Dada Saheb Phalke international film festival award में जो है बेस्ट फिल्म का पुरस्कार किसे मिला है? तो इसका उत्तर हो जाएगा जवान, ऑप्शन नंबर डी। हाल ही में रायसीना डायलॉग के किस संस्करण का आयोजन नई दिल्ली में चतुरंगा संघर्ष प्रतियोगिता सहयोग निर्माण विषय के साथ हुआ है? तो ये आपको हो जाएगा नौवां, ऑप्शन नंबर सी होगा। इंटरनेशनल सोलर अलायंस का एक सौ उन्नीसवां सदस्य देश जो है कौन बन गया है? तो ये बन गया है Malta, option number B. BAFTA award 2024 में किसे बेस्ट फिल्म का पुरस्कार मिला है? देखिए बेस्ट फिल्म का पुरस्कार मिला है ओपेनहाइमर को, ऑप्शन नंबर सी होगा। हाल ही में काजी नेमू किस राज्य का राजकीय फल बन गया है? आंसर हो जाएगा असम हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। किस प्रख्यात लेखक और कांग्रेस नेता को फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक सम्मान Knight of the Legion of Honour से सम्मानित किया गया है? आंसर हो जाएगा दोस्तों Shashi Tharoor, option number A. किस देश की महिला क्रिकेटर एमी हंटर ने जनवरी 2024 के लिए ICC player of the month का सम्मान जीता है? आंसर हो जाएगा आयरलैंड, ऑप्शन नंबर ए। तेरह फरवरी को किनके जन्मदिन पर राष्ट्रीय महिला दिवस दोस्तों मनाया जाता है? उत्तर हो जाएगा सरोजिनी नायडू, ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में कर्पूरी ठाकुर ठाकुर लाल कृष्ण आडवाणी, नरसिम्हा राव, चौधरी चरण सिंह और एम स्वामीनाथन को भारत रत्न सम्मान मिला है। इस प्रकार अब तक कुल कितनी हस्तियों को यह पुरस्कार मिला है? तो ये आपका हो जाएगा तिरपन, ऑप्शन जो है आपका बी सही उत्तर हो जाएगा तिरपन।
किस प्रसिद्ध भारतीय शिक्षक को यूएई का गोल्डन वीजा मिला है? उत्तर हो जाएगा Anand Kumar, option number C. हाल ही में अरुणाचल प्रदेश में दो नए जिले जो कि कई पनियोर और बिचोम बनाने की घोषणा हुई है। राज्य में जिलों की जो संख्या दोस्तों कितना हो गया है? तो यह हो गया है 28, ऑप्शन नंबर बी। समान नागरिक संहिता बिल लागू करने वाला भारत का पहला राज्य जो है कौन बन गया है? तो ये बन गया है Uttarakhand, option number D. Bharat Ratna सम्मान पाने वाले पचासवें शख्स जो है कौन बने हैं? तो ये बने हैं दोस्तों लाल कृष्ण आडवाणी बने हैं, ऑप्शन नंबर डी होगा। हाल ही में कौन भारतीय सेना की पहली महिला जो है सूबेदार बनी है? देखिए सूबेदार की बात कर लेते हैं तो इसका उत्तर हो जाएगा Preeti Rajak, option number D. एक फरवरी 2024 को भारतीय तटरक्षक बल आईसीजी ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? इसका उत्तर हो जाएगा अड़तालीसवां हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका बी सही उत्तर होगा। तेरह फरवरी 2024 को पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना को किसने दोस्तों आपका लॉन्च किया है? तो इसका उत्तर आप देखेंगे तो आपका नरेंद्र मोदी, ऑप्शन नंबर जो है बी सही उत्तर होगा। हाल ही में जारी वर्ष 2023 की भ्रष्टाचार अवधारणा सूचकांक में भारत को 180 देशों में कौन सा स्थान मिला है? 180 देशों में देखेंगे तो जो स्थान मिला है आपका तिरानवेवां, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। सड़क सुरक्षा बल लॉन्च करने वाला भारत का प्रथम राज्य जो है कौन बन गया है? तो ये बना है Punjab, option number D. Australian Open 2024 में महिला एकल का खिताब जो है किसने जीता है? तो ये आपको हो जाएगा एरिना सबालेंका, ऑप्शन नंबर जो है ए सही उत्तर होगा। 28 जनवरी 2024 को महान स्वतंत्रता सेनानी लाला लाजपत राय की कौन सी दोस्तों आपका जयंती जो है मनाई गई है? उत्तर हो जाएगा एक सौ उनसठवां, option number B. Australian Open 2024 में पुरुष एकल खिताब जो है किसने जीता है? इसका उत्तर हो जाएगा Jannik Sinner, option number B. तीन दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव का आयोजन कहाँ पर किया गया है? तो ये गीता महोत्सव का आयोजन आप देखेंगे तो इसका उत्तर आपको हो जाएगा Colombo, option number B. Filmfare award 2024 में रणवीर रणबीर कपूर को किस फिल्म फेयर के लिए बेस्ट एक्टर का पुरस्कार मिला है? देखिए बेस्ट एक्टर का पुरस्कार मिला है तो इसका सही उत्तर आप देखेंगे तीस का, तो क्या होगा आंसर? ऑप्शन नंबर हो जाएगा आपका एनिमल, ऑप्शन नंबर बी। किस राज्य में स्मार्ट पुलिसिंग के तहत सेल्फ बैलेंसिंग इलेक्ट्रिक स्कूटर को लॉन्च किया गया है? उत्तर हो जाएगा उत्तराखंड, ऑप्शन नंबर डी होगा। आईसीसी अवार्ड 2023 में किस देश की महिला क्रिकेटर नेट सिवर ब्रंट को साल के सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी का पुरस्कार मिला है? उत्तर हो जाएगा न्यूजीलैंड, उत्तर आपका जो है इंग्लैंड होगा। क्या होगा आंसर? इंग्लैंड। आईसीसी अवार्ड 2023 में किस पुरुष क्रिकेटर को साल का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी का पुरस्कार मिला है?
तो ये मिला दोस्तों आपका Pat Cummins Australia, option number C होगा। चंद्रमा पर पहुंचने वाला अब तक का पांचवा देश जो है कौन बन गया है? पांचवा देश देखेंगे तो ये आपका जापान बना है, ऑप्शन नंबर डी। हाल ही में रेलवे सुरक्षा बल ने किस ऑपरेशन के तहत पाँच सौ उनचास से अधिक बच्चों को उनके परिवार से मिलाया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑपरेशन नन्हे फरिश्ते, ऑप्शन नंबर सी होगा। कोचिन इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड ने ग्रीन हाइड्रोजन प्रोजेक्ट के लिए किसके साथ जो है समझौता किया है? समझौता देखेंगे तो आपको हो जाएगा बीपीसीएल हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। हाल ही में कितने बच्चों को वर्ष 2024 का प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार दिया गया है? राष्ट्रीय बाल पुरस्कार, तो ये हो जाएगा दोस्तों 19 हो जाएगा, ये जो है सही होगा। हाल ही में केपीपी नाम्बियार पुरस्कार से किसे जो है सम्मानित किया गया है? आंसर हो जाएगा Shridhar Somnath, option number C. किस आई आईआईटी ने भारत के सबसे बड़े ड्रोन पायलट प्रशिक्षण सुविधा की शुरुआत किया है? तो ये आपका आईआईटी गुवाहाटी हो जाएगा, ए जो है सही उत्तर होगा। भारत के सबसे बड़े ग्रीन हाइड्रोजन प्रोडक्शन प्लांट की स्थापना जो है कहाँ पर किया जाएगा? तो ये किया जाएगा दोस्तों आपका विशाखापट्टनम में, ऑप्शन नंबर देखेंगे तो आपका बी जो है सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है कि नौसैनिक अभ्यास अभ्यास मिलन 24 का आयोजन जो है कहाँ पर किया जाएगा 2024 का? तो ये आपको हो जाएगा विशाखापट्टनम, ऑप्शन नंबर सी। दोस्तों कहीं कहीं जो है क्वेश्चन ब्लर हो गया है, माफ़ी चाहेंगे आप सभी लोगों से, आगे से पूरा ध्यान दिया जाएगा। बाकी आपको हर जगह जो है क्वेश्चन जो है सही मिलेगा, आप उसके लिए निश्चिंत रहिएगा। हाल ही में हिमालयन हिमालयन बास्केट की शुरुआत जो है किस राज्य में किया गया है? तो ये जो आपका किया गया है दोस्तों देखेंगे तो आपका उत्तराखंड में किया गया है, ऑप्शन नंबर सी। केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव किस राज्य से राज्यसभा सदस्य जो है चुने गए हैं? तो ये दोस्तों उत्तर आपका हो जाएगा उड़ीसा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। एशियाई इंडोर एथलेटिक्स चैंपियनशिप में भारत ने कितने पदक जीते हैं? तो भारत ने आप देखेंगे तो टोटल आपके जो है चार पदक जीते हैं, ए सही उत्तर होगा। किसी पुरुष क्रिकेटर को जनवरी 2024 के लिए जो है ICC player of the month का सम्मान मिला है? तो ये आपको हो जाएगा सामर जोसेफ, वेस्ट इंडीज। भारत के पहले स्किल इंडिया सेंटर का उद्घाटन जो है कहाँ पर किया गया है? तो देखिए इसका उत्तर देखेंगे तो आपका संबलपुर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी होगा। सैन्य अभ्यास शांति प्रयास फोर का आयोजन किस देश में किया गया है? तो देखिए ये जो आपका किया गया है याद रखिएगा नेपाल हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। मतदाता जागरूकता अभियान के तहत पंजाब के स्टेट आइकन के रूप में किसे दोस्तों आपका नामित किया गया है? तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा शुभमन गिल, ऑप्शन नंबर जो है आपका डी सही उत्तर होगा। हैनले पासपोर्ट इंडेक्स 2024 में भारत की रैंकिंग क्या है? देखिए भारत की रैंकिंग आप देखेंगे तो उनचास का जो सही उत्तर आपका होगा ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा पचासीवां, ऑप्शन नंबर बी होगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में श्री कल्कि धाम मंदिर की आधारशिला रखी है?
इसका उत्तर हो जाएगा Uttar Pradesh, option number B। अंठावनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार के लिए जो है किसे नामित किया गया है? तो ये नामित किया गया है दोस्तों आपको हो जाएगा गुलजार और Jagat Guru Rambhadracharya, option number D होगा। पीएम विश्वकर्मा योजना जो है किस मंत्रालय द्वारा जो है शुरू किया गया है? तो ये हो जाएगा देखिए सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम मंत्रालय, ऑप्शन नंबर सी। किस राज्य में कुमरावली रेलवे स्टेशन की आधारशिला दोस्तों रखा गया है? बताइए क्या होगा। देखिए तिरपन का सही उत्तर आप देखेंगे तो आपको हो जाएगा Telangana, option number A. Uttar Pradesh में मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना के तहत सालाना अनुदान बढ़ाकर जो है कितना कर दिया गया है? तो ये कर दिया गया है पच्चीस हज़ार करोड़, सॉरी पच्चीस हज़ार, हाँ ठीक है, ये जो है सही उत्तर होगा, पच्चीस हज़ार हो जाएगा। पीएम मोदी ने किस राज्य में वीर लाचित लाचित बरफुकन की 125 फुट ऊंची जो है प्रतिमा का अनावरण किया है? तो जो आपका अनावरण किया गया है असम, ऑप्शन नंबर बी। किस राज्य विधानसभा में यूनिफॉर्म सिविल कोड बिल जो है पेश किया गया है? इसका उत्तर हो जाएगा उत्तराखंड, ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर होगा। बिहार विधानसभा का अध्यक्ष जो है किसे चुना गया है? तो देखिए इसका उत्तर आप देखेंगे तो आपको हो जाएगा नंद किशोर यादव, नंद किशोर यादव। राष्ट्रीय महिला दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो यह हम मनाते हैं तेरह फरवरी के दिन, तेरह फरवरी। पहले डिजिटल इंडिया जो कि फ्यूचरी स्किल्स समिट का आयोजन जो है कहाँ पर किया गया है? तो दोस्तों इसका आयोजन जो है आपका गुवाहाटी, ऑप्शन नंबर सी होगा। हाल ही में किस राज्य सरकार ने स्वयं योजना जो है लॉन्च किया है, स्वयं योजना? तो यह हो जाएगा उड़ीसा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी होगा। भारत किस द्वीप समूह पर नया नेवल बेस जो है स्थापित करने जा रहा है, नेवल बेस? तो यह हो जाएगा आपका मिनिकॉय और Agatti, option number C. Gupteshwar forest किस राज्य में है जिसे राज्य के बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट के रूप में नामित किया गया है? तो देखिए इसका आंसर आप देखेंगे तो ये आपका दोस्तों उड़ीसा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी होगा। प्रसिद्ध जैन संत आचार्य विद्यासागर महाराज का निधन हो गया, उनका जन्म जो है किस राज्य में हुआ था? देखिए उनका जन्म आप देखेंगे तो आपका कर्नाटक में हुआ था, ऑप्शन नंबर डी। भारत के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ दिवंगत जनरल विपिन रावत की प्रतिमा का अनावरण जो है कहाँ पर किया गया है? देहरादून में दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी होगा। आगे क्वेश्चन, हाल ही में किन दो देशों में यूपीआई पेमेंट सिस्टम जो है लॉन्च किया गया है? तो ये आपका लॉन्च किया गया है श्रीलंका और मॉरिशस में, ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर होगा। हाल ही में चेन्नई ओपन टेनिस टूर्नामेंट का एकल खिताब जो है किसने जीता है?
आंसर हो जाएगा Sumit Nagal, option number B. दक्षिण भारत सांस्कृतिक केंद्र की स्थापना किस शहर में की गई है? तो यह किया गया है हैदराबाद में, ऑप्शन नंबर सी होगा। आईसीसी अंडर 19 विश्व कप 2024 का खिताब जो है किस देश ने जीता है? तो ये आपका उत्तर हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया जो है सही उत्तर होगा। अगला कि वनडे में दोहरा शतक बनाने वाले पहले श्रीलंकाई क्रिकेटर कौन बने हैं? तो ये बने हैं ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा पथुम निशांका। 20 फरवरी को किस राज्य ने अपना अड़तीसवां राज्य जो है स्थापना दिवस मनाया है? सही उत्तर हो जाएगा Arunachal Pradesh, option number A. Bihar लोक सेवा आयोग के नए अध्यक्ष जो हैं कौन नियुक्त किए गए हैं? अध्यक्ष ये बने हैं Parmar Ravi Manubhai, option number D. World government summit 2024 का आयोजन जो है कहाँ पर किया जाएगा? तो ये किया जाएगा दुबई में, ऑप्शन नंबर बी होगा। वन नेशन वन इलेक्शन समिति के अध्यक्ष कौन हैं? अध्यक्ष की बात करते हैं तो रामनाथ कोविंद हैं, ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। भारत के साथ सैफ विमेंस अंडर 19 चैंपियनशिप का संयुक्त विजेता जो है किसे घोषित किया गया है? आंसर हो जाएगा बांग्लादेश, ऑप्शन नंबर बी। सातवें हिंद महासागर सम्मेलन का आयोजन जो है किस देश में किया गया है? तो यह किया गया है ऑस्ट्रेलिया में, ऑप्शन नंबर डी। हाल ही में विद्यांजलि स्कॉलरशिप प्रोग्राम जो है किसने लॉन्च किया है? आंसर हो जाएगा Dharmendra Pradhan, option number C. हाल ही में किस देश ने भारतीय नागरिकों के लिए जो है वीजा मुक्त मुक्त यात्रा की जो है घोषणा किया है? आंसर होगा ईरान, ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर होगा। Dinbandhu Chhotu Ram thermal power plant किस राज्य में स्थित है? तो ये आपको हरियाणा में देखने को मिलता है, option number B. India energy week 2024 का आयोजन किस राज्य में किया गया है? बताइए क्या होगा। देखिए ये आपको दोस्तों किया गया है 79 का देखेंगे तो गोवा में किया गया है, ऑप्शन नंबर सी होगा। देश के पहले डिजिटल राष्ट्रीय पुरालेख संग्रहालय की आधारशिला कहाँ पर रखी गई है? तो ये रखा गया है हैदराबाद में, ऑप्शन नंबर ए। पहले बिम्स्टेक एक्वेटिक्स चैंपियनशिप का आयोजन किस शहर में हुआ है? तो ये हुआ है आपका नई दिल्ली में, ऑप्शन नंबर सी होगा। मेरा गांव मेरा धरोहर प्रोग्राम किस मंत्रालय की एक पहल है? तो ये आपका है संस्कृति मंत्रालय का। किसका? संस्कृति मंत्रालय का। वर्तमान में आरसीएस आरसीएस उड़ान योजना के तहत देश में कितने एयर रूट संचालित दोस्तों किए जा रहे हैं? तो ये आपको हो जाएगा पाँच सौ उन्नीस, पाँच सौ उन्नीस। सत्रह फरवरी दो हज़ार चौबीस को इसरो द्वारा G S L V F fourteen rocket की मदद से किस मौसम उपग्रह को लॉन्च किया गया है?
देखिए चौरासी का आंसर आप देखेंगे तो ऑप्शन नंबर आपका दोस्तों हो जाएगा INSAT three D S, option number A. Uniform payment interface स्वीकार करने वाला पहला यूरोपीय देश कौन बन गया है? तो ये आपका बना गया है फ्रांस, ऑप्शन नंबर डी होगा। अगला प्रश्न है, डिजिटल शेंगेन वीजा जारी करने वाला यूरोपीय संघ का पहला देश कौन बना है? तो ये बना है France, option number C. Grammy award 2024 में best global music album album का अवार्ड जो है किसने जीता है? इसका उत्तर हो जाएगा this moment, option number A. हाल ही में स्पेस सर्वाधिक समय स्पेस में सर्वाधिक समय बिताने का रिकॉर्ड जो है किसने बनाया है? सही उत्तर हो जाएगा ओलेग कोनोनेंको हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। केंद्र ने लखपति दीदी योजना के लक्ष्य को बढ़ाकर जो है कितना कर दिया है? सही उत्तर आपका हो जाएगा तीन crore, option number A. Uttarakhand uniform civil code committee के अध्यक्ष कौन हैं? देखिए अध्यक्ष की बात कर लेते हैं तो ये हैं दोस्तों आपके Ranjana Prasad Prakash Desai, option number A होगा। बोला कि वायुसेना द्वारा अभ्यास वायु शक्ति 24 का आयोजन जो है कहाँ पर किया गया है? इसका सही आंसर आपका हो जाएगा इक्यानवे का जैसलमेर हो जाएगा, सी इसका जो है सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारतीय क्रिकेटर यशस्वी जायसवाल ने किस देश के खिलाफ जो है अपना पहला टेस्ट जो है शतक बनाया है? तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा आपका West Indies, option number D. अंतरिम बजट 2024 में किस मंत्रालय को सबसे अधिक बजट जो है आवंटित किया गया है? इसका उत्तर हो जाएगा रक्षा मंत्रालय हो जाएगा, ए जो है सही उत्तर होगा। भारत सरकार ने हाल ही में किस एयरपोर्ट को इंटरनेशनल एयरपोर्ट का दर्जा दिया है? तो करेक्ट आंसर आप देखेंगे तो आपका सूरत हवाई अड्डा होगा, सूरत हवाई अड्डा। पूर्वोत्तर भारत के पहले नेचुरोपैथी हॉस्पिटल की नींव जो है कहाँ पर रखी गई है? तो ये रखा गया है आपका डिब्रूगढ़ में, ऑप्शन नंबर जो है बी सही उत्तर होगा, Dibrugarh. F I H hockey five S महिला विश्व कप का खिताब जो है किसने जीता है? तो सही उत्तर आप देखेंगे तो ये आपका नीदरलैंड हो जाएगा, सी जो है सही उत्तर होगा। अगला कि I S S F विश्व कप 2024 में पुरुषों की 10 metre air rifle shooting event में जो है किसने गोल्ड जीता है? तो ये आपको हो जाएगा Divyansh Singh Pawar, option number A होगा। फर्स्ट कल फर्स्ट क्लास क्रिकेट में सबसे तेज तिहरा शतक बनाने वाले बल्लेबाज कौन बने हैं? तो कौन बल्लेबाज बने हैं? तो ये बने हैं तन्मय अग्रवाल, तन्मय अग्रवाल। किस राज्य सरकार ने सड़क सुरक्षा बल की शुरुआत किया है? तो देखिए इसका उत्तर आप देखेंगे तो आपका हो जाएगा पंजाब होगा, ऑप्शन नंबर बी सही होगा, पंजाब।
अगला कि ट्रिलियन ट्रिलियन का बाजार पूंजीकरण पार करने वाली दुनिया की दूसरी कंपनी कौन बन गई है? तो ये बनी है माइक्रोसॉफ्ट, ऑप्शन नंबर ए होगा। उनहत्तरवें फिल्म फेयर अवार्ड में बेस्ट फिल्म का अवार्ड जो है किसने जीता है? तो देखिए बेस्ट फिल्म का अवार्ड देखें तो आपका बारहवीं फेल, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अखिल भारतीय अभियान हमारा संविधान हमारा सम्मान का उद्घाटन जो है किसने किया है? तो ये दोस्तों किया गया आपका जगदीप धनखड़ के द्वारा, ऑप्शन नंबर ए। अगला कि हलवा समारोह जो है किस घटना से संबंधित है? हलवा समारोह, तो इसका आंसर आप देखेंगे तीसरे का तो आपका हो जाएगा बजट तैयार करने की प्रक्रिया, ऑप्शन नंबर बी होगा। ICC men's T twenty cricketer of the year का अवार्ड किस खिलाड़ी ने जीता है? आंसर हो जाएगा सूर्य कुमार यादव, सूर्य कुमार यादव। ऑस्कर 2024 के लिए नॉमिनेट हुई documentary film to kill a tiger का निर्देशन जो है किसने किया है? तो देखिए इसका उत्तर आप देखेंगे तो आपको हो जाएगा निशा पाहुजा, निशा पाहुजा। वर्ष 2022-23 के लिए पुरुष वर्ग में सर्वश्रेष्ठ अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटर का पॉली उमरीगर, है ना, पॉली उमरीगर अवार्ड जो है किसने प्रदान किया है या फिर किसे प्रदान किया गया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा Shubman Gill, option number C. Karpoori Thakur को भारत रत्न मरणोपरांत से सम्मानित किया जाएगा, वह किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री थे? तो ये आपका उत्तर हो जाएगा बिहार, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना निम्न में से किससे जो है आपका संबंधित है? तो ये आपका संबंध रखता है आपका रूफटॉप सोलर पैनल से, ऑप्शन नंबर जो है डी होगा। सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2024 संस्थागत श्रेणी में किसे प्रदान किया गया है? इसका उत्तर हो जाएगा साठ पैरासूट फिल्म सॉरी साठ पैरासूट फील्ड हॉस्पिटल जो कि यूपी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। उत्तर प्रदेश गौरव सम्मान से किसे जो है सम्मानित किया गया है? तो इसका उत्तर देखेंगे डॉक्टर रितु कर, करिधल श्रीवास्तव और नवीन तिवारी, ऑप्शन नंबर जो है आपका डी होगा। बैडमिंटन में इंडिया ओपन दो हज़ार चौबीस महिला एकल का खिताब या फिर महिला एकल टाइटल जो है किसने जीता है? तो देखिए इसका उत्तर देखेंगे तो आपका ताई तजु यिंग हो जाएगा, option number A. Ayodhya Ram मंदिर निर्माण के मुख्य वास्तुकार कौन है? Chandrakant Sompura, option number B होगा। अगला है कि पेंडियाला लक्ष्मी प्रिया किस नृत्य से संबंधित है जिन्हें प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार से सम्मानित किया है? तो ये आपको हो जाएगा Kuchipudi, option number B. B R Ambedkar की 125 फीट ऊंची कांस्य प्रतिमा का उद्घाटन जो है किस राज्य में किया गया है? तो ये किया गया है दोस्तों आंध्र प्रदेश में। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो आपका सी जो है सही उत्तर होगा, आंध्र प्रदेश। महतारी वंदना योजना जो है किस राज्य सरकार जो द्वारा जो है आपका शुरू किया गया है? तो देखिए ये जो आपका शुरुआत किया गया है देखेंगे तो ये आपका छत्तीसगढ़ हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। सोलहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष के रूप में जो है किसे नियुक्त किया गया है?
उत्तर हो जाएगा doctor Arvind Panagariya, option number A होगा। फोर्ब्स की हाल की रिपोर्ट के अनुसार दुनिया की सबसे मजबूत करेंसी कौन सी है? देखिए सबसे मजबूत करेंसी आप देखेंगे तो आपका कुवैती दिनार होगा। क्या होगा? कुवैती दिनार। टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में सर्वाधिक शतक लगाने का रिकॉर्ड जो है किस बल्लेबाज ने बनाया है? बल्लेबाज की बात करते हैं तो देखिए इसका उत्तर हो जाएगा रोहित शर्मा। क्या होगा आंसर? रोहित शर्मा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, देखिए भारतीय वायुसेना के साथ अभ्यास डेजर्ट नाइट में किन देशों ने भाग लिया है? इसका उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, फ्रांस और यूएई हो जाएगा, बी सही उत्तर होगा। एशियाई मैराथन चैंपियनशिप 2024 में स्वर्ण पदक जो है किसने जीता है? देखिए स्वर्ण पदक की बात करते हैं तो आपका उत्तर हो जाएगा मान सिंह हो जाएगा, सी सही होगा। नए दिशा निर्देशों के अनुसार कोचिंग सेंटरों में नामांकन के लिए छात्रों की न्यूनतम आयु क्या है? देखिए न्यूनतम आयु देखेंगे तो आपका 16 वर्ष होगा। क्या होगा आंसर? 16 वर्ष। ईरान और पाकिस्तान के बीच हालिया तनाव का मुख्य कारण क्या था या फिर क्या है? तो ये आपको हो जाएगा सीमा विवाद हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी सही होगा, सीमा विवाद। नीति आयोग के अनुसार पिछले 9 वर्षों में भारत में गरीबी दर में कितनी गिरावट जो है आपका दर्ज किया गया है? तो ये आपका 29 से लेकर के यानी 29 से लगभग 11, ऑप्शन नंबर आप देखेंगे तो सी होगा। सर्वश्रेष्ठ फीफा पुरुष खिलाड़ी 2023 का पुरस्कार जो है किसने जीता है? उत्तर हो जाएगा लियोनेल मेसी, ऑप्शन नंबर जो है आपका सी होगा। सर्वश्रेष्ठ फीफा महिला खिलाड़ी 2023 का पुरस्कार किसने जीता है? आंसर हो जाएगा Aitana Bonmati, option number B. Shri Ram Janmabhoomi परिसर में रामलला का प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम जो है कब किया गया है? तो दोस्तों ये जो आपका किया गया है 22 जनवरी 2024 को किया गया है। विश्व आर्थिक मंच की चौवनवीं वार्षिक बैठक का विषय क्या है? तो आपका विषय है विश्वास का पुनर्निर्माण हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है बी सही होगा, विश्वास का पुनर्निर्माण। रानी मार्ग्रेथ द्वितीय के बाद डेनमार्क के नए राजा जो है कौन नियुक्त हुए हैं? तो ये हुए हैं Prince Frederik X, option number B. Bharat के सबसे लंबे पुल का क्या नाम है? देखिए भारत के जो सबसे लंबा पुल है दोस्तों ये आपको हो जाएगा नहावा सेवा अटल सेतु, ऑप्शन नंबर जो है बी होगा। किस आतंकवादी समूह ने सोमालिया में संयुक्त राष्ट्र के हेलीकॉप्टर पर कब्जा किया है? तो ये आपको हो जाएगा अल शबाब होगा। क्या होगा आंसर? अल शबाब। किस विशिष्ट कमांडो इकाई ने ऑपरेशन चलाया है? ऑपरेशन चलाया है तो ये आपको हो जाएगा मार्कोस होगा। क्या होगा आंसर? मार्कोस। हाल ही में सरकार द्वारा लॉन्च किया गया प्रेरणा क्या है? देखिए प्रेरणा की बात कर लेते हैं तो ये आपका हो जाएगा एक अनुभवात्मक शिक्षण कार्यक्रम हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है बी होगा। एक जनवरी 2024 को ब्रिक्स समूह में शामिल नए सदस्य कौन हैं? देखिए सदस्य की बात करते हैं तो मिस्र, इथोपिया, ईरान, सऊदी अरब और संयुक्त अरब अमीरात, ऑप्शन नंबर बी होगा। अगला कि यूजीसी ने किस डिग्री को मान्यता जो है रद्द कर दिया है?
तो ये आपको हो जाएगा एमफिल डिग्री। क्या होगा? MPhil degree, option number C. भारतीय नौसेना द्वारा कमीशन किए गए नवीनतम स्टील्थ गाइडेड मिसाइल जो है विध्वंसक का क्या नाम है? देखिए विध्वंसक की बात कर लेते हैं तो इसका उत्तर हो जाएगा आईएनएस इम्फाल होगा। क्या होगा? आईएनएस इम्फाल, ऑप्शन नंबर जो है सी होगा। द्विपक्षीय श्रृंखला के लिए आईसीसी द्वारा नियुक्त पहली निष्पक्ष महिला अंपायर जो है कौन बनी है? देखिए महिला अंपायर आप देखेंगे तो ये आपको हो जाएगा सू रेडफर्न हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी होगा। किस महिला क्रिकेटर को दिसंबर 2023 के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला है? इसका उत्तर हो जाएगा Deepti Sharma, Bharat, option number A right answer होगा। हाल ही में जारी ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2024 में भारतीय सेना को दुनिया भर में कौन सा स्थान मिला है? दुनिया भर में देखेंगे तो आपका फोर्थ यानी चौथा नंबर मिला है, ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर होगा। किस पुरुष क्रिकेटर को दिसंबर 2023 के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला है? तो ये मिला है पैट कमिंस जो कि ऑस्ट्रेलिया के हैं। प्रतिवर्ष किस महापुरुष के जन्मदिन पर पूरे भारत में 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है? देखिए राष्ट्रीय युवा दिवस आप देखेंगे तो कब मनाते हैं बताइएगा। तो स्वामी विवेकानंद के यहाँ पर देखिए जन्मदिन पर 12 जनवरी को मनाते हैं। अगला एक बिम्स्टेक के नए महासचिव बनने वाले प्रथम भारतीय कौन हैं? तो ये हैं आपके Indramani Pandey, option number C. Golden Globe award 2024 में किसे जो है बेस्ट मोशन फिल्म का पुरस्कार मिला है? तो ये मिला है दोस्तों ओपेनहाइमर को मिला है, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अरिंदम बागची के स्थान पर विदेश मंत्रालय के नए प्रवक्ता कौन बने हैं? ये बने हैं Randhir Jaiswal, option number D. Supreme court कानूनी सेवा समिति के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो ये बने हैं जस्टिस बी आर गवई बने हैं, ऑप्शन नंबर सी होगा। 3 जनवरी 2024 को पूरे भारत में सावित्रीबाई फूले की एक सौ तिरानबेवीं जयंती मनाई गई, वह कौन थी? तो देखिए इसका आंसर आप अच्छे से याद रखिएगा, इसका उत्तर हो जाएगा भारत की पहली महिला शिक्षक, ये जो है सही उत्तर होगा। पीएम विश्वकर्मा योजना लागू करने वाला लागू करने वाला भारत का पहला केंद्र शासित प्रदेश जो है कौन बना है? तो ये बना है दोस्तों आपका जम्मू एंड यानी जम्मू कश्मीर बना है, ऑप्शन नंबर है जो आपका सी होगा। 1 जनवरी 2024 को डीआरडीओ का कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया है? देखिए डीआरडीओ का कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया है तो ये आपको हो जाएगा छठवां, ऑप्शन नंबर बी। उत्तर प्रदेश के किस जिले में भारत का पहला कन्या सैनिक स्कूल खोला गया है? कन्या सैनिक स्कूल खोला गया है तो ये आपको हो जाएगा मथुरा होगा। क्या होगा? मथुरा। सीआईएसएफ की पहली महिला जो है प्रमुख कौन बनी है? तो ये बनी है नीना सिंह। कौन बनी है? Neena Singh, option number B. Uttar Pradesh सरकार ने राज्य के किस शहर को भारत की पहली एआईसीटी के रूप में विकसित करने की घोषणा किया है?
देखिए इसका आंसर आप देखेंगे तो आपका लखनऊ हो जाएगा। ऑप्शन नंबर दोस्तों आपका जो है 50 का बी सही होगा। अंतर्राष्ट्रीय टेबल टेनिस महासंघ की गवर्निंग बोर्ड में पहली भारतीय सदस्य जो है कौन बनी है? तो इसका उत्तर हो जाएगा वीटा दानी, ऑप्शन नंबर सी। किसी खिलाड़ी ने यानी किस खिलाड़ी ने नेशनल बैडमिंटन चैंपियनशिप दो हज़ार तेईस चौबीस में पुरुष एकल का खिताब जीता है? तो देखिए आपको हो जाएगा चिराग सेन, ऑप्शन हो जाएगा चिराग सेन। किस खिलाड़ी ने नेशनल बैडमिंटन चैंपियनशिप दो हज़ार तेईस चौबीस में महिला एकल का खिताब जीता है? उत्तर हो जाएगा अनमोल खरब। क्या होगा? अनमोल खरब। केंद्र सरकार ने केरल में कृत्रिम रीफ इकाइयों की स्थापना के लिए कितने करोड़ रुपए जो है आवंटित किए हैं? करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा 302 करोड़ होगा। क्या होगा? 302 करोड़। महतारी वंदना योजना जो है किस राज्य सरकार द्वारा जो है शुरू किया गया है? तो ये आपका शुरुआत किया गया है छत्तीसगढ़ के द्वारा। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो आपका बी होगा। पीएम नरेंद्र मोदी ने आठ अमृत परियोजनाओं की शुरुआत महाराष्ट्र के किस शहर में किया है? तो ये किया है दोस्तों सोलापुर में। कहाँ पर? सोलापुर में। एशिया के सबसे बड़े विमानन एक्सपो विंग विंग्स इंडिया 2024 का आयोजन कहाँ किया गया है? तो ये किया गया है हैदराबाद में, ऑप्शन नंबर डी। विश्व आर्थिक मंच भारत के किस राज्य में स्वास्थ्य देखभाल और जीवन विज्ञान पर आधारित केंद्र जो है स्थापित करेगा? तो इसका उत्तर हो जाएगा तेलंगाना। क्या होगा आंसर? तेलंगाना। भारत की पहली सौर ऊर्जा से चलने वाली नाव का संचालन जो है किस नदी में किया जाएगा? तो इसका उत्तर हो जाएगा सरयू नदी, ऑप्शन नंबर डी होगा। विश्वनाथ आनंद को पीछे छोड़ते हुए भारत के नंबर एक शतरंज खिलाड़ी जो है कौन बने हैं? तो ये बने हैं रमेश बाबू प्रज्ञानंद, है ना, प्रज्ञा प्रज्ञानंद हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर आपका ए होगा। असम का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार असम वैभव 2023 से जो है किसे सम्मानित किया जाएगा? चलिए बताइएगा। देखिए इसका आंसर आप देखेंगे इकसठ नंबर का, तो ऑप्शन नंबर दोस्तों आपका हो जाएगा Ranjan Gogoi, option number C. हाल ही में भारतीय वायुसेना ने अपने किस जहाज को सेवामुक्त किया है? आंसर हो जाएगा आपका चीता, ऑप्शन नंबर बी होगा। भारत ने लिथियम की खोज और खनन के लिए किस देश के साथ जो है करार किया है? उत्तर हो जाएगा अर्जेंटीना। क्या होगा आंसर? अर्जेंटीना होगा। पचहत्तरवें एमी अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ ड्रामा सिटीज सीरीज का खिताब जो है किसने जीता है? ये आपको हो जाएगा सक्सेशन, ऑप्शन नंबर ए होगा। समुद्री अभ्यास अयुत्या भारत और किस देश की नौसेना के बीच आयोजित दोस्तों किया जाता है? तो ये आपको हो जाएगा थाईलैंड होगा। क्या होगा आंसर? थाईलैंड। एशियाई शूटिंग चैंपियनशिप 2024 में पुरुषों की 25 मीटर स्टैंडर्ड पिस्टल इवेंट में जो है किसने गोल्ड मेडल जीता है? अगर हम गोल्ड की बात करते हैं तो योगेश सिंह हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। Secure army mobile eco ecosystem संभव को जो है संभव को किसने लॉन्च किया है?
तो ये लॉन्च किया गया है इंडियन आर्मी के द्वारा, option number C. T twenty international में 150 मैच खेलने वाले पहले पुरुष क्रिकेटर जो है कौन बने हैं? तो दोस्तों ये बने हैं आपके Rohit Sharma, option number D right होगा, रोहित शर्मा। ओडीआई में सबसे तेज सात विकेट लेने वाले गेंदबाज कौन बने हैं? तो ये बने हैं Wanindu Hasaranga, option number C. Maharashtra स्थित किस टाइगर रिजर्व को भारत के पहले डार्क स्काई पार्क का खिताब मिला है? उत्तर हो जाएगा Pench tiger reserve, option number B. हाल ही में किस बैंक ने सम्मान रुपये क्रेडिट कार्ड जो है लॉन्च किया है? तो ये आपका हो जाएगा इंडसइंड बैंक, है ना, IndusInd bank, option number B होगा। स्वच्छ सर्वेक्षण 2023 में किन दो शहरों को सबसे स्वच्छ गंगा शहर का अवार्ड मिला है? तो ये मिला है वाराणसी और प्रयागराज को। पीएम मोदी ने सत्ताईसवें राष्ट्रीय युवा महोत्सव का उद्घाटन जो है कहाँ पर किया है? तो देखिए आपका नासिक हो जाएगा। क्या होगा answer? Nashik, option number B होगा। स्वच्छ सर्वेक्षण 2023 में एक लाख से अधिक आबादी के कैटेगरी में सबसे स्वच्छ शहर का पुरस्कार जो है किसे मिला है? तो ये मिला है इंदौर और सूरत को। अगला कि जागरेब ओपन 2024 कुश्ती टूर्नामेंट में किस भारतीय ने सत्तावन किलोग्राम कैटेगरी में जो है गोल्ड मेडल जीता है? तो इसका आंसर आप देखेंगे तो ये आपको हो जाएगा अमन सहरावत। अमन सहरावत। केंद्र सरकार ने रक्षा मंत्रालय में अतिरिक्त सचिव और महानिदेशक के रूप में जो है किसे नियुक्त किया है? उत्तर हो जाएगा Sumit Kumar Sinha, option number D. अगला है कि वाइब्रेट गुजरात ग्लोबल समिट 2024 के लिए के मुख्य अतिथि कौन थे? देखिए मुख्य अतिथि की बात कर लेते हैं तो आपको हो जाएगा Mohammed bin Zayed Al Nahyan, option number जो है सी सही होगा। अगला प्रश्न है कि आर सॉरी आईआईटी मद्रास का नया कैंपस जो है किस देश में शुरू किया जाएगा? तो ये शुरू किया जाएगा श्रीलंका में, ऑप्शन नंबर ए होगा। कितने खिलाड़ियों को अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया गया है? उत्तर हो जाएगा 26, ऑप्शन नंबर सी। किस राज्य में कॉलेज फगथांसी मिशन की शुरुआत की गई है? तो ये किया गया है मणिपुर में, ऑप्शन नंबर बी होगा। किस यानी हाल ही में चंदुबी महोत्सव जो है किस राज्य में मनाया गया है? उत्तर हो जाएगा Assam, option number B. Golden Globes award 2024 में सर्वश्रेष्ठ निर्देशक यानी मोशन पिक्चर का अवार्ड किसे मिला है? तो ये दोस्तों मिला है, याद रखिएगा, क्रिस्टोफर नोलन को मिला है, ऑप्शन नंबर बी। एशियाई ओलंपिक क्वालिफायर में पुरुषों की 10 मीटर एयर पिस्टल टीम स्पर्धा का स्वर्ण पदक किस टीम ने जीता है? तो अपना भारत होगा। अमृत धरोहर क्षमता निर्माण योजना के तहत किस झील पर प्रशिक्षण कार्यक्रम आयोजित किया गया है? उत्तर हो जाएगा चिल्का झील, उड़ीसा में है। केंद्र सरकार ने पृथ्वी विज्ञान योजना के लिए कितने करोड़ जो है आवंटित किए हैं? उत्तर आपका हो जाएगा पचासी का देखेंगे तो आपका हो जाएगा चार हज़ार सात सौ संतानवे करोड़ हो जाएगा, बी इसका सही उत्तर होगा। खेल मंत्री अनुराग ठाकुर ने कहाँ पर बीच गेम्स का जो है उद्घाटन किया है? इसका उत्तर हो जाएगा Ghoghla beach, option number D. किस राज्य के कदियाल साड़ी को जीआई टैग मिला है? उत्तर हो जाएगा पश्चिम बंगाल, ऑप्शन नंबर आपका सी सही होगा। प्रारंभिक आपदा चेतावनी के लिए राहत राहत वाणी केंद्र का उद्घाटन जो है किस राज्य में किया गया है? तो यह किया गया दोस्तों उत्तर प्रदेश में, ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में स्वदेश दर्शन 2.0 योजना में किस वन्यजीव अभ्यारण्य को शामिल किया गया है? देखिए इसका उत्तर आप देखेंगे तो आपका डेबरीगढ़ वन्यजीव अभ्यारण्य हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी होगा। किसे हाल ही में एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? इसका आंसर आपको हो जाएगा B R Kamboj, option number C. Bharat कितने वर्षों के लिए जो है संयुक्त राष्ट्र सांख्यिकी आयोग के सदस्य के रूप में अपना कार्यकाल शुरू किया है? इसका आंसर देखेंगे तो आपका चार वर्ष होगा। क्या होगा? चार वर्ष। Scottish junior open squash under 19 खिताब किस खिलाड़ी ने जीता है? आंसर हो जाएगा Anahat Singh, option number A होगा। भारत का पहला पनडुब्बी पर्यटन किस राज्य में शुरू किया जाएगा? तो ये जो है आपका शुरू किया जाएगा गुजरात में, ऑप्शन नंबर जो है आपका सी होगा। देखिए बोला कि अग्निशमक सेवा, नागरिक सुरक्षा और होमगार्ड के महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो विवेक श्रीवास्तव को बनाया गया है, ऑप्शन नंबर बी। नौसेना में चीफ ऑफ मटेरियल का पदभार जो है किसने ग्रहण किया है? मटेरियल का पदभार दोस्तों किसके द्वारा ग्रहण किया गया है? ये आपका किरण देशमुख हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी होगा। अयोध्या जंक्शन का नाम बदल करके क्या रखा गया है? दोस्तों इसका नाम जो है चेंज करके अयोध्या धाम कर दिया गया है, ऑप्शन नंबर ए। केंद्रीय कैबिनेट ने किस देश में भारत के महावाणिज्य वाणिज्य दूतावास खोलने को मंजूरी दिया है? आंसर हो जाएगा दोस्तों New Zealand, option number D होगा। किस राज्य में कार्बी युवा महोत्सव 2024 का जो है दोस्तों आयोजन किया गया है? तो इसका उत्तर आप देखेंगे तो आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, देख लेते हैं। इसका ऑप्शन आपका हो जाएगा असम, ऑप्शन नंबर डी। राष्ट्रीय बैडमिंटन चैंपियनशिप 2023 में महिला एकल का खिताब जो है किसने जीता है? आंसर हो जाएगा अनमोल खरब, अनमोल खरब। किस देश ने पेट्रोलियम निर्यात देशों के संगठन से बाहर निकलने का फैसला लिया है? आंसर देखेंगे तो आपका अंगोला हो जाएगा। क्या होगा आंसर? अंगोला होगा। अगला कि चेन्नई ग्रैंड मास्टर 2023 का खिताब जो है किसने जीता है? उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, डोमाराजू गुकेश होगा, ए सही उत्तर होगा। साहित्य अकादमी पुरस्कार 2023 में किस उपन्यासकार को उपन्यास रेक्यूम इन रागा जानकी हेतु अंग्रेजी भाषा का पुरस्कार मिला है? तो ये आपको हो जाएगा Neelam Sharan Gaur, option number C होगा। किस क्रिकेट टीम ने विजय हजारे ट्रॉफी 2023 का जो है खिताब जीता है?
आंसर आपको हो जाएगा हरियाणा, ऑप्शन नंबर डी। किस टीम ने पुरुष अंडर 19 एशिया कप 2023 का जो है खिताब जीता है? उत्तर हो जाएगा बांग्लादेश, ऑप्शन नंबर जो है डी सही होगा। चौबीस दशमलव सात पाँच करोड़ रुपए में खरीदे जाने वाले आईपीएल इतिहास के अब तक के सबसे महंगे खिलाड़ी जो है कौन बने हैं? तो ये बने हैं दोस्तों मिचेल स्टार्क, जो कि ऑस्ट्रेलिया के हैं और खेलते किस में है बताइएगा, मिचेल स्टार्क कमेंट करके बताइएगा। अगला हमारा प्रश्न है कि मिस इंडिया यूएसए 2023 का खिताब जो है किसने जीता है? तो इसका उत्तर आपको हो जाएगा रिजुअल यानी रिजुल मैनी, ऑप्शन नंबर बी होगा। हाल ही में किस लेखक या फिर लेखिका को व्यास सम्मान 2023 मिला है? सही उत्तर आपको हो जाएगा Pushpa Bharti, option number D. किस देश की महिला क्रिकेटर नाहिरा अख्तर को नवंबर 2023 के लिए ICC player of the month का जो है सम्मान मिला है? तो ये आपका उत्तर हो जाएगा बांग्लादेश हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी होगा। किस पुरुष क्रिकेटर को नवंबर 2023 के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला है? इसका उत्तर हो जाएगा ट्रेविस हेड, जो कि ऑस्ट्रेलिया के हैं। सियाचिन में तैनात होने वाली प्रथम महिला चिकित्सा अधिकारी जो है कौन बनी है? बताइएगा दोस्तों कौन बनी है। तो इसका सही आंसर आप देखेंगे क्वेश्चन नंबर 610 है ना, तो ऑप्शन नंबर आपका देख लेते हैं क्या है। देखिए इसका सही आंसर आप देखेंगे तो ऑप्शन नंबर आपको हो जाएगा गीतिका कौल होगा, ऑप्शन नंबर सी। भारतीय वानिकी अनुसंधान एवं शिक्षा परिषद की पहली महिला महानिदेशक निदेशक जो है कौन बनी है? तो दोस्तों ये बनी है Kanchan Kanchan Devi, option number B. एक दिसंबर को किस राज्य ने अपना यहाँ पर देखिए थोड़ा सा टाइप मिस्टेक यानी यहाँ पर मिसप्रिंट हुआ है, स्थापना दिवस मनाया है। तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा नागालैंड, ऑप्शन नंबर जो है आपका सी होगा। साहित्य अकादमी पुरस्कार 2023 में किस उपन्यासकार का उनके उपन्यास मुझे पहचानो के लिए हिंदी भाषा का पुरस्कार मिला है? उत्तर हो जाएगा संजीव, ऑप्शन नंबर ए। भारत की पहली महिला सशस्त्र बल में सहायक डी कैंप कौन बनी है? तो ये बनी है Manisha Padhi, option number B होगा। एक दिसंबर को बीएसएफ ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? उत्तर हो जाएगा उनसठवां, ऑप्शन नंबर ए। भारत की पहली एयरपोर्ट महिला फायर फाइटर पायलट जो है फायर फाइटर कौन बनी है? तो ये बनी है Disha Naik, option number C. किस देश की टेनिस टीम ने डेविस कप 2023 जो है खिताब जीता है? सही उत्तर आपका हो जाएगा दोस्तों सत्रह का ऑप्शन नंबर डी इटली हो जाएगा, याद रखिएगा। किस देश के अंगकोरवाट मंदिर को दुनिया के आठवें अजूबे के रूप में घोषित किया गया है? उत्तर हो जाएगा कंबोडिया हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। 26 नवंबर एनसीसी का कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया है? उत्तर हो जाएगा पचहत्तरवां, ऑप्शन नंबर देखेंगे तो आपका बी सही उत्तर होगा। किस एशियाई देश को वर्ष 2024 के लिए अंतर्राष्ट्रीय चीनी संगठन का अध्यक्ष जो है बनाया गया है? उत्तर हो जाएगा अपना भारत, ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में भारतीय नौसेना ने किस जल क्षेत्र में स्वदेशी गाइडेड मिसाइल तैनात किया है?
Gulf of Aden, option number A होगा। खेलो इंडिया यूथ गेम 2024 जो है कहाँ आयोजित किया गया जाएगा? तो दोस्तों ये किया जाएगा आपका तमिलनाडु में। ऑप्शन नंबर जो है हमारा डी सही उत्तर होगा, Tamil Nadu. F I H player of the year award से जो है किसे सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया आपका हार्दिक सिंह को, ऑप्शन नंबर ए। किस क्रिकेट खिलाड़ी को अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा? उत्तर आपका हो जाएगा Mohammed Shami, option number B होगा। पीएम विश्वकर्मा योजना के लिए कितने करोड़ रुपए जो है आवंटित किए गए हैं? तो देखिए इसका आंसर आप देखेंगे तो आपका तेरह हजार करोड़ हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। भूमि राशि पोर्टल जो है किस मंत्रालय की एक पहल है? तो ये आपका है सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी जो है किसने जीता है? गुरु नानक देव विश्वविद्यालय अमृतसर, ऑप्शन नंबर जो है ए होगा। राष्ट्रीय भूविज्ञान डेटा री रिपोजिटरी पोर्टल को पोर्टल को दोस्तों किसने जो है लॉन्च किया है पोर्टल को? तो ये लॉन्च किया गया है प्रहलाद जोशी के द्वारा, ऑप्शन नंबर डी। भारत ने किस क्षेत्र में अपने पहले शीतकालीन वैज्ञानिक अभियान की शुरुआत किया है? आंसर हो जाएगा आर्कटिक क्षेत्र हो जाएगा, ए सही उत्तर होगा। किसे हाल ही में भूटान के प्रतिष्ठित national order of merit gold medal से सम्मानित किया गया है? आंसर होगा Poonam Khetrapal Singh, option number D. हाल ही में किस बैंक ने इंफ्रास्ट्रक्चर बॉन्ड इश्यू के जरिए चौहत्तर पच्चीस करोड़ रुपए जो है जुटाए हैं? तो इसका उत्तर आपको हो जाएगा H D F C bank हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी होगा। मेजर ध्यानचंद्र खेल रत्न पुरस्कार 2023 के जो है किसे सम्मानित किया गया है, आ, किया जाएगा? तो इसका उत्तर हो जाएगा दोस्तों चिराग शेट्टी, सात्विक साईराज रंकी रेड्डी, तो ऑप्शन नंबर डी होगा। आईपीएल इतिहास के दूसरे सबसे महंगे खिलाड़ी जो है पैट कमिंस को किस टीम ने खरीदा है? देखिए पैट कमिंस को देखेंगे तो आपका उत्तर आपका 33 का हो जाएगा दोस्तों सनराइजर्स हैदराबाद, है ना। और जो मिचेल स्टार्क है कोलकाता के द्वारा खरीदा गया था। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि पहले खेलो इंडिया पैरा गेम्स में किस राज्य ने सर्वाधिक जो है पदक जीते हैं? बताइए क्या होगा। देखिए 34 का आंसर आप देखेंगे तो आपका हरियाणा जो है सही उत्तर होगा। छत्तीसगढ़ राज्य विधानसभा का अध्यक्ष जो है किसे चुना गया है? तो Raman Singh, option number B. PM Modi ने दुनिया के सबसे बड़े मेडिटेशन सेंटर जो है स्वर्वेद महामंदिर का उद्घाटन जो है किस शहर में किया है? तो ये आपको हो जाएगा वाराणसी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी होगा। हाल ही में किस देश के शासक के निधन के बाद भारत सरकार ने एक दिन के राजकीय शोक की घोषणा किया है?
इसका उत्तर हो जाएगा कुवैत हो जाएगा, option number D. Test cricket में 500 या उससे अधिक विकेट लेने वाले दुनिया के आठवें गेंदबाज जो है कौन बने हैं? देखिए आठवें गेंदबाज की बात करते हैं तो ये बने हैं नाथन लियोन बने हैं, नाथन लियोन। इजरायली ने किसे भारत में नए राजदूत के रूप में जो है नियुक्त किया है? उत्तर हो जाएगा Reuven Azar, option number C. किस भारतीय ने हाल ही में अंटार्कटिका की सबसे ऊंची मोटी माउंट विंसन पर जो है सफल चढ़ाई किया है? उत्तर हो जाएगा शेख हसन खान, ऑप्शन नंबर जो है आपका सी सही होगा। आईपीएल टीम मुंबई इंडियंस का कप्तान जो है किसे नियुक्त किया गया है? उत्तर हो जाएगा Hardik Pandya, option number D. Fast attack craft INS Tarmugli को किस नौसेना डॉकयार्ड पर जो है कमीशन किया गया है? आंसर देखेंगे तो ये आपको हो जाएगा विशाखापट्टनम डॉकयार्ड हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। बीसीसीआई ने हाल ही में किस पूर्व क्रिकेटर की जर्सी को रिटायर करने का फैसला किया है? तो इसका सही उत्तर आप देखेंगे तो ये आपको हो जाएगा M S Dhoni, option number D. United World Wrestling Rising Star of the Year 2023 के रूप में किसे जो है नामित किया गया है? उत्तर आपका हो जाएगा अंतिम पंघाल, ऑप्शन नंबर आपका डी सही उत्तर होगा। भारत के चौरासीवें ग्रैंड मास्टर जो है कौन बने हैं? देखिए ग्रैंड मास्टर की बात कर लेते हैं तो सही आंसर आप देखेंगे पचासी नंबर का, सॉरी पैंतालीस नंबर का, तो Vaishali Ramesh Babu, option number A. अगला कि तिरुवल्लुवर को समर्पित प्रतिमा का अनावरण जो है कहाँ पर किया गया है? बताइए क्या होगा आंसर? इसका उत्तर हो जाएगा आपका फ्रांस होगा, ऑप्शन नंबर बी। साल 2023 में गूगल के टॉप टेन ट्रेंडिंग एथलीटों की लिस्ट में इकलौते भारतीय क्रिकेटर जो है कौन है? तो ये आपके हैं शुभमन गिल, ऑप्शन नंबर सी। अगला कि टीएमसी के किस संसद को सांसद को संसद के शीतकालीन सत्र की शेष अवधि तक जो है राज्यसभा से निलंबित कर दिया गया है? तो ये आपको हो जाएगा Derek O'Brien, option number B होगा। किस ब्रिटिश भारतीय संगीतकार को 2024 बुकर पुरस्कार निर्णायक पैनल में जो है शामिल किया गया है? उत्तर हो जाएगा Nitin Sahni, option number D. समुदायों को नेतृत्व करने दो विषय के साथ एक दिसंबर को कौन सा दिवस जो है मनाया गया है? तो ये आपको हो जाएगा विश्व एड्स दिवस होगा। क्या होगा? विश्व एड्स दिवस, option number B. Siachen glacier के ऑपरेशनल पोस्ट पर तैनात होने वाली पहली महिला मेडिकल जो है ऑफिसर कौन बनी है? तो ये बनी है दोस्तों फातिमा वसीम, फातिमा वसीम। किस अभिनेता अभिनेता को इटली के प्रतिष्ठित नागरिक सम्मान Order of Merit of the Italian Republic से जो है सम्मानित किया गया है? इसका उत्तर आपका हो जाएगा कबीर बेदी। क्या होगा? Kabir Bedi, option number B. अंतर्राष्ट्रीय लैंगिक समानता पुरस्कार 2023 से जो है किस देश की एनजीओ को जो है दोस्तों सम्मानित किया गया है?
अफगानिस्तान हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी होगा। गेंद के लिहाज से टी ट्वेंटी में सबसे तेज 2000 रन बनाने वाले बल्लेबाज जो है कौन बने हैं? तो ये बने हैं सूर्य कुमार यादव बने हैं, ऑप्शन नंबर ए होगा। आईएमएफ आईएमएफ ने अर्थव्यवस्था में सुधार के लिए श्रीलंका को कितने मिलियन अमेरिकी डॉलर की जो है सहायता प्रदान करेगा? तो ये दोस्तों करेगा आपका तीन सौ सैंतीस मिलियन हो जाएगा, option number C. Padmapani life time achievement award से किसे जो है दिया किसे दिया जाएगा? दोस्तों ये दिया जाएगा आपका Javed Akhtar, option number B होगा। इंटरनेशनल एंटी करप्शन चैंपियन के रूप में किसे जो है नामित किया गया है? उत्तर हो जाएगा निखिल डे, ऑप्शन नंबर दोस्तों आप देखेंगे तो ए जो है सही उत्तर होगा। चलिए आगे देख लेते हैं। अगला है कि वार्षिक सार अमरतला तोगरिया महोत्सव जो है किस राज्य में मनाया जाता है? तो ये आपको मनाया जाता है अरुणाचल प्रदेश में, option number B. Global partnership on artificial intelligence शिखर सम्मेलन का आयोजन जो है कहाँ पर किया गया है? तो इसका सही उत्तर आप देखेंगे तो आपका हो जाएगा नई दिल्ली में, ऑप्शन नंबर ए होगा। संयुक्त सैन्य अभ्यास विन बैक्स द्वारा विन बैक्स द्वारा तेईस का आयोजन जो है भारत और किस देश के मध्य जो है आयोजित किया गया है? उत्तर हो जाएगा आपका वियतनाम। क्या होगा आंसर? वियतनाम। विकसित भारत दो हज़ार सैंतालीस वॉइस ऑफ यूथ पहल जो है किसने शुरू किया है? तो ये शुरू किया गया है नरेंद्र मोदी के द्वारा, ऑप्शन नंबर देखेंगे तो ए सही होगा। World association of investment promotion agency का विश्व निवेश सम्मेलन कहाँ दोस्तों आयोजित किया गया है? तो ये किया गया है नई दिल्ली में, ऑप्शन नंबर आपका सी होगा। अगला क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स दो हज़ार तेईस में भारत की रैंकिंग क्या है? देखिए भारत का रैंकिंग देखेंगे तो आपका सातवां है, ऑप्शन नंबर डी। हाल ही में जारी ग्लोबल पॉल्यूशन रैंकिंग में कौन सा शहर जो है आपका शीर्ष पर है? तो दोस्तों आपका लाहौर जो है शीर्ष पर है, ऑप्शन नंबर सी होगा। गूगल की पेरेंट कंपनी, गूगल की पेरेंट कंपनी अल्फाबेट ने कौन सा एडवांस एआई मॉडल जो है लॉन्च किया है? उत्तर हो जाएगा Gemini, option number B. Jaipur wax museum में किसकी प्रति, प्रतिमा का दोस्तों अनावरण किया गया है? तो छाछठ का आंसर देखेंगे तो आपका डॉक्टर बी आर अंबेडकर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका देखेंगे तो ये सही उत्तर होगा। किस केंद्रीय मंत्री को कृषि मंत्रालय का अतिरिक्त प्रभार जो है दिया गया है? उत्तर हो जाएगा Arjun Munda, option number B. किसे टाइम मैगजीन द्वारा पर्सन ऑफ द ईयर दोस्तों नामित किया गया है? उत्तर हो जाएगा Taylor Swift, option number C. किस राज्य के गरबा नृत्य को यूनेस्को के मूर्त सांस्कृतिक विरासत की लिस्ट में शामिल किया गया है? उत्तर हो जाएगा आपका गुजरात, ऑप्शन नंबर सी होगा। नासा के मार्स रोवर को ऑपरेट करने वाली पहली महिला जो है कौन कौन बनी है?
तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा Akshata Krishnamurthy, option number C. हाल ही में टाइम मैगजीन ने किसे जो है सीईओ ऑफ द ईयर जो है दोस्तों चुना है? उत्तर हो जाएगा Sam Altman, option number C होगा। किस बैंक ने सोलर प्रोजेक्ट के लिए जर्मन जर्मन विकास बैंक के साथ लाइन ऑफ क्रेडिट पर जो है हस्ताक्षर किए हैं? उत्तर हो जाएगा भारतीय state bank, option number A. किस देश के जो है मेरापी ज्वालामुखी में हाल ही में विस्फोट हुआ है? तो ये आपका हुआ है दोस्तों इंडोनेशिया में। कहाँ पर? इंडोनेशिया में। मेरा गांव मेरी धरोहर प्रोजेक्ट जो है किस मंत्रालय से संबंधित है? तो इसका हो जाएगा आपका 74 का संस्कृति मंत्रालय, ऑप्शन नंबर जो है ए सही होगा। पहले सर्वेक्षण पोत संधायक को भारतीय नौसेना को सौंपा गया, इसका निर्माण जो है किसने किया है? ये किया है Garden Reach Ship Builders and Engineers Kolkata, option number D होगा। छह दिसंबर को Bharat Ratna doctor B R Ambedkar का कौन सा महापरिनिर्वाण जो है दिवस मनाया गया है? इसका उत्तर हो जाएगा छियासीवां, ऑप्शन नंबर बी। प्रोफेस यहाँ पर लिखा गया है प्रो कबड्डी लीग की पटना पायलट टीम का टाइटल जो है स्पॉन्सर कौन है? टाइटल स्पॉन्सर कौन है? तो इसका उत्तर हो जाएगा बिहार सरकार, ऑप्शन नंबर सी। भारतीय मूल के किस उपन्यासकार को सिंगापुर के सर्वोच्च कला सम्मान से जो है सम्मानित किया गया है? उत्तर होगा Meera Chand, option number B. किस केंद्रीय मंत्री ने कार्डियो पल्मोनरी रेस रेस क्या लिखा गया है रेस रेसिटेशन पर राष्ट्रव्यापी जन जागरूकता अभियान जो है शुरू किया है? उत्तर होगा doctor Mansukh Mandaviya, option number देखेंगे मांडविया, ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में भारत की तीसरी महिला ग्रैंड मास्टर जो है कौन बनी है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा Vaishali Ramesh Babu, option number C. दुनिया के पहले पोर्टेबल हॉस्पिटल का उद्घाटन जो है कहाँ किया गया है? तो ये दोस्तों किया गया है कहाँ पे बताइएगा। देखिए इसका सही उत्तर आप देखेंगे तो ऑप्शन नंबर आपका गुरुग्राम हो जाएगा, डी सही होगा। समृद्धि कॉन्क्लेव नामक डीप टेक स्टार्टअप प्रोत्साहन अभियान जो है कहाँ पर शुरू किया गया है? तो ये आपका शुरू किया गया है IIT Ropar, option number B. International maritime organisation के लिए भारत को फिर से चुन लिया गया, इसका मुख्यालय कहाँ पर है? इसका मुख्यालय जो है आपका लंदन में है, ऑप्शन नंबर सी। भारतीय रेलवे ने रेल पटरियों पर हाथियों से रोकने हाथियों से होने वाली दुर्घटनाओं को रोकने के लिए कौन सी तकनीक दोस्तों आपका पेश किया है? सही आंसर आपका हो जाएगा गजराज सुरक्षा, ऑप्शन नंबर बी होगा। कोप 28 समिट का आयोजन दोस्तों कहाँ पर किया गया है?
पचासी का आपका उत्तर हो जाएगा दुबई, ऑप्शन नंबर डी होगा। हाल ही में हॉर्नबिल फेस्टिवल जो है कहाँ आयोजित किया गया है? उत्तर हो जाएगा Nagaland, option number A. PM Modi ने दस हजारवें जन औषधि केंद्र का उद्घाटन जो है कहाँ पर किया है? उत्तर हो जाएगा आपका देवघर, ऑप्शन नंबर सी होगा। सीनियर पुरुष राष्ट्रीय हॉकी चैंपियनशिप जो है किसने जीता है? तो ये आपका पंजाब हो जाएगा, बी जो है सही उत्तर होगा। एक्सपो 2030 वर्ल्ड फेयर का आयोजन किस शहर में किया जाएगा? तो ये किया जाए आपका रियाद में। कहाँ पर? रियाद, ऑप्शन नंबर बी होगा। किस हॉलीवुड अभिनेता को Satyajit Ray life time achievement award से सम्मानित किया गया है? इसका आंसर आपको हो जाएगा Michael Douglas, Michael Douglas, option number B. देखिए दोस्तों, वीडियो अगर आपको पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करते चलिएगा, और अगर आपको कुछ कमेंट करना है या फिर आपको कुछ सुझाव देना है तो आप कमेंट के माध्यम से दे सकते हैं। ठीक है, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने गरीब कल्याण खाद्यान्न कार्यक्रम को कितने वर्षों के लिए जो है बढ़ा दिया है? इसका उत्तर आप देखेंगे तो आपका पाँच वर्ष हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। भारत के पहले दूरसंचार उत्कृष्टता केंद्र की शुरुआत जो है किस राज्य में किया जाएगा? तो ये किया जाएगा आपका उत्तर प्रदेश, ऑप्शन नंबर आपका सी सही होगा। चालीसवें कोस्ट गार्ड कमांडो का सम्मेलन कहाँ दोस्तों आयोजित किया गया है? तो देखिए इसका आंसर आप देखेंगे तो आपका नई दिल्ली हो जाएगा, ए जो है सही उत्तर हो जाएगा। आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 के लिए अफ्रीकी क्षेत्र से जो है किस टीम ने क्वालिफाई किया है? अगर हम क्वालिफाई की बात कर लेते हैं तो ये आपका युगांडा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। चक्रवात माइकोंग को किस देश ने नाम दिया है? देखिए इसका आंसर आप पंचानवे का देखेंगे तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा म्यांमार, सी सही उत्तर होगा। अगला कि हेल्थ केयर संचार में उत्कृष्ट योगदान के लिए P R S I national award से किसे जो है सम्मानित किया गया है? सही उत्तर हो जाएगा सुगंती सुदराज, सुदराज हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। यौन अपराधों से जुड़े मामलों के लिए बने फास्ट ट्रैक स्पेशल कोर्ट को अगले कितने वर्षों तक जो है जारी रखने की यानी जारी रखने को मंजूरी दिया गया है? उत्तर हो जाएगा तीन वर्ष, ऑप्शन नंबर बी होगा। खेलो इंडिया पैरा गेम्स 2023 का शुभंकर क्या है? देखिए शुभंकर आप देखेंगे तो ये आपको हो जाएगा उज्ज्वला हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। किसे हाल ही में दक्षिण अफ्रीका की महिला क्रिकेट टीम के तीनों फॉर्मेट का जो है कप्तान बनाया गया है? आंसर आपको हो जाएगा Laura Wolvaardt, option number B होगा। शोधकर्ताओं ने हाल ही में किस टाइटल सॉरी किस टाइगर रिजर्व में एक नई पौधे की प्रजाति की खोज किया है? करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा दोस्तों कलक्कड़ मुंडनथुराई टाइगर रिजर्व हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। किस भाषा के लेखक यानी पेरुमल मुरुगन ने वर्ष 2023 का जेसीबी अवार्ड जीता है?
इसका उत्तर हो जाएगा तमिल, ऑप्शन नंबर ए होगा। किस आयरिश लेखक ने उपन्यास पैगंबर सॉन्ग के लिए बुकर पुरस्कार 2023 जीता है? उत्तर हो जाएगा पॉल लिंच हो जाएगा, option number D. Emmy award जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? तो ये बनी है दोस्तों Ekta Kapoor, option number D सही होगा। किस सुंदरी ने बहत्तरवें मिस यूनिवर्स 2023 का खिताब जीता है? इसका आंसर आपको हो जाएगा सेनिस पलासियोल, ऑप्शन नंबर सी होगा। इंडिया इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में इंटरनेशनल जूरी पैनल की अध्यक्षता जो है किसने किया है? इसका सही आंसर आप देखेंगे तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा option number C, Shekhar Kapur जो है सही उत्तर होगा। हाल ही में कौन जो है एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे ज़्यादा शतक यानी 50 जड़ने वाले जो है खिलाड़ी बने हैं? तो इसका सही उत्तर आप देखेंगे तो यह है Virat Kohli, option number C. Open AI के सीईओ कौन बने हैं? तो ये बने हैं दोस्तों सैम अल्टमैन बने हैं, ऑप्शन नंबर बी होगा। हाल ही में आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल होने वाली प्रथम भारतीय महिला क्रिकेटर जो है कौन बनी है? तो ये बनी है Diana Edulji, option number A. केंद्रीय जांच ब्यूरो यानी सीबीआई के नए संयुक्त निदेशक दोस्तों कौन बने हैं? तो ये बने हैं बी चंद्रशेखर, ऑप्शन नंबर जो है ए सही होगा। अगला प्रश्न है कि पॉलिश पे कंपनी डेक्टाडोर ने दुनिया की पहली एआई एआई सीईओ जो है नियुक्त किया है, जिसका नाम क्या है? नाम देखिए दोस्तों आपका मिका है, ऑप्शन नंबर देखेंगे तो बी होगा। किस महिला क्रिकेटर को अक्टूबर 2023 के लिए जो है ICC player of the month का सम्मान मिला है? तो ये मिला है हेली मैथ्यूज जो कि वेस्ट इंडीज के हैं, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। भारत में पहले अंतर्राष्ट्रीय क्रूज लाइनर कोस्टा सेरेना के डोमेस्टिक सेलिंग का उद्घाटन जो है किसने किया है? इसका उत्तर हो जाएगा Sarbananda Sonowal, Sarbananda Sonowal, option number A. 9 नवंबर को भारत के किस राज्य ने अपना स्थापना दिवस दोस्तों मनाया है? तो देखिए यह आपका हो जाएगा, आपका उत्तराखंड हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। संयुक्त सैन्य अभ्यास एक्सरसाइज मित्र शक्ति 2023 का आयोजन जो है भारत और किस देश के जो है साथ किया गया है? तो ये किया गया है श्रीलंका, ऑप्शन नंबर डी। किस टीम ने सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी 2023 का खिताब जीता है? तो इसका उत्तर आप देखेंगे तो आपका पंजाब हो जाएगा, बी जो है सही उत्तर होगा पंजाब। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का पंचानबेवां सदस्य जो है देश कौन बन गया है? तो ये बना है चिली, ऑप्शन नंबर सी। किस हॉकी टीम ने वुमेन्स एशियन चैंपियनशिप ट्रॉफी 2023 का खिताब जीत लिया है? बताइए क्या होगा आंसर। इसका आंसर हो जाएगा अपना भारत, ऑप्शन नंबर ए। भारत के पहले दलित मुख्य सूचना आयुक्त जो है सीआईसी कौन बने हैं? तो ये बने हैं Hira Lal Samariya, option number C. हाल ही में कौन अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में टाइम आउट के कारण जो है आउट होने वाले प्रथम बल्लेबाज बने हैं?
तो ये बने हैं एंजेलो मैथ्यू, जो कि वे श्रीलंका के हैं, ऑप्शन नंबर सी होगा। किस भारतीय मूल के लेखिका को ब्रिटिश एकेडमी बुक प्राइज 2023 से जो है सम्मानित किया गया है? आंसर हो जाएगा Nandini Das, option number C. बाल विज्ञान महोत्सव का उद्घाटन जो है किसने किया है? तो ये किया है doctor Jitendra Singh, doctor Jitendra Singh, option number C. वर्ष 2023 के रोहिणी नैयर पुरस्कार से किसे जो है सम्मानित किया गया है? सही आंसर आप देखेंगे Dinanath Rajput, option number A होगा। हाल ही में जारी वर्ष 2023 की हुरुन इंडिया परोपकारी सूची में किसे जो है शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है? तो ये प्राप्त हुआ है Shiv Nadar, option number B होगा। फीफा पुरुष विश्व कप दो हज़ार चौंतीस की मेजबानी जो है कौन सा देश करेगा? तो ये करेगा आपका सऊदी अरब करेगा। कौन करेगा दोस्तों? सऊदी अरब। एक नवंबर 2023 को सात राज्यों और दो केंद्र शासित प्रदेशों का स्थापना दिवस मनाया गया है, जिनमें कौन सा राज्य जो आपका शामिल नहीं है? तो आपका राजस्थान दोस्तों नहीं है, ऑप्शन नंबर बी। किस महिला फुटबॉलर ने वर्ष 2023 का बैलन डी'ओर पुरस्कार जीता है? तो ये आपको हो जाएगा Aitana Bonmati, option number B. हाल ही में वनडे विश्व कप में सबसे तेज शतक यानी 40 बॉल में लगाने वाले जो है बल्लेबाज कौन बने हैं? तो ये बने हैं Glenn Maxwell, option number B होगा। 15 नवंबर 2023 को किस राज्य का स्थापना दिवस मनाया गया है? आंसर आपका हो जाएगा झारखंड, ऑप्शन नंबर डी। हाल ही में संयुक्त सैन्य अभ्यास सूर्य किरण भारत और किस देश के बीच जो है आयोजित किया गया है? तो ये किया गया दोस्तों, आप देख लेते हैं इसका ऑप्शन क्या होगा। सूर्य किरण आप सभी को पता है, ये आपका एकदम यहाँ पर दोस्तों ब्लर है, एकदम क्वेश्चन दोस्तों एकदम क्वेश्चन ब्लर है जो कि अच्छे से क्लियर दिख नहीं रहा है। आगे जो आपका वीडियो आएगा आने वाले समय में, जो आपका मास्टर वीडियो होगा, पूरा ध्यान दिया जाएगा कि आपका कौन सा पेज सही है कि गलत है। इस बार थोड़ा सा एडजस्ट कीजिएगा क्योंकि गलती हो ही गया है तो अब क्या ही किया जाए, ठीक है। चलिए देख लेते हैं, थर्टी फोर से देखेंगे, अब ज़्यादा नहीं, आपका पाँच से दस क्वेश्चन आपका गड़बड़ हुआ है, बाकी मैंने सब करवा ही दिया है। किस पुरुष क्रिकेटर को अक्टूबर 2023 के लिए जो है ICC player of the month का सम्मान मिला है? देखिए थर्टी फोर का आंसर आप देखेंगे तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर दोस्तों बी हो जाएगा Rachin Ravindran, option number B सही होगा। चलिए अगला है कि हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री ने किस शहर में विद्या समीक्षा केंद्र का जो है उद्घाटन किया है? दोस्तों मैं वन लाइनर जब लेके आऊँगा मास्टर वीडियो चार घंटे का, तो आप उसको देख लीजिएगा, आपका एक एक पॉइंट जो है क्लियर हो जाएगा। एमसीक्यू भी जरूरी होता है, प्लस आपका वन लाइनर भी जरूरी होता है, सबको देखना है। तो इसका आंसर आपका शिमला होगा। अगला है कि India US India US defence acceleration system की पहली निवेशक बैठक का आयोजन जो है कहाँ पर किया गया है? देखिए इसका आयोजन आप देखेंगे तो 36 का जो है ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, नई दिल्ली में ए इसका सही उत्तर होगा। पाकिस्तान के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार से सम्मानित होने वाले चौथे भारतीय कौन बने हैं? तो ये बने हैं doctor Syedna Mufaddal Saifuddin, option number B होगा। सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला जज जो है कौन थी जिनका हाल ही में निधन हो गया है?
इसका उत्तर आप देखेंगे तो आपका फातिमा बीबी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका सी होगा। महिलाओं की सुरक्षा के लिए किस राज्य ने हाल ही में सेफ सिटी प्रोजेक्ट जो है शुरू किया है? इसका उत्तर आपको हो जाएगा Uttar Pradesh, option number C। दुनिया के सबसे बड़े एकल साइट और ऊर्जा संयंत्र का उद्घाटन जो है किस देश में किया गया है? दोस्तों ये आपका उत्तर हो जाएगा संयुक्त अरब अमीरात, ऑप्शन नंबर ए। संयुक्त सैन्य अभ्यास अस्ट्रा हिंद 2023 भारत और किस देश के बीच दोस्तों आयोजित किया गया है? तो इसका सही आंसर हम देख लेते हैं। तो देखिए इसका उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया। बंगाल के ब्रांड एम्बेसडर जो है किसे बनाएंगे? थोड़ा सा हमको दिख रहा है, बाकी आप सुनिएगा आपको क्लियर पता चल जाएगा क्या लिखा हुआ है। इसका उत्तर हो जाएगा Sourav Ganguly, option number B. प्रतिवर्ष 11 नवंबर को पूरे भारत में किस व्यक्ति के जन्मदिन पर राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया जाता है? देखिए राष्ट्रीय शिक्षा दिवस आप सभी को पता है, Mohammad Abul Kalam Azad, option number A होगा। आईसीसी पुरुष अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप 2024 का आयोजन जो है किस देश में किया जाएगा? तो दोस्तों ये किया जाएगा आपका दक्षिण अफ्रीका में, ऑप्शन नंबर बी। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने नए भारत के लिए नई शिक्षा नाम से राष्ट्रीय शिक्षा अभियान की शुरुआत जो है किस राज्य में किया है? तो ये किया गया है उड़ीसा में, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। जम्मू कश्मीर के किस जिले के केसर को जीआई टैग दिया गया है? उत्तर हो जाएगा Kishtwar, option number A. Bharat ने किस देश के साथ फिर से नई वीजा जो है सेवाएं शुरू कर दिया है? आंसर हो जाएगा कनाडा, ऑप्शन नंबर बी। सैन्य एक्सरसाइज वज्र प्रहार भारत और किस देश के बीच जो है आयोजित किया जाता है? देखिए 48 का आंसर आप देखेंगे तो ऑप्शन नंबर आपको हो जाएगा यूएसए, यूएसए हो जाएगा। आगे हमारा कि Atal innovation mission circular economic startup को आगे बढ़ाने के लिए किस देश के साथ जो है समझौता किया है? तो ये आपको हो जाएगा Australia, option number D. Global fisheries conference India 2023 का आयोजन जो है कहाँ पर किया गया है? दोस्तों ये जो आपका किया गया आप अच्छे से याद रखिएगा, आपका गुजरात हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी होगा। इंटरनेशनल एमी अवार्ड जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? तो ये आपको हो जाएगा Vir Das, option number D. Sri Lanka के त्रिंकोमाली में भारतीय स्टेट बैंक की शाखा का उद्घाटन जो है किसने किया है? उत्तर हो जाएगा Nirmala Sitharaman, option number B सही होगा। चौवनवें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव कहाँ आयोजित किया गया है? तो यहाँ पे देखिए आपको क्लियर दिखेगा, थोड़ा सा एक पेज गड़बड़ हो गया था, ठीक है। देखिए इसका आंसर आप देखेंगे तिरपन नंबर का, तो आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा गोवा, ऑप्शन नंबर डी होगा। आईसीसी पुरुष क्रिकेट विश्व कप 2023 का टाइटल जो है किस टीम ने जीता है?
तो सही उत्तर आप देखेंगे तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया। इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार 2022 से जो है किससे सम्मानित किया गया है? आंसर हो जाएगा आपका दोस्तों इंडियन मेडिकल एसोसिएशन और भारतीय प्रशिक्षित नर्स एसोसिएशन। ऑप्शन नंबर जो है आपका डी सही उत्तर होगा। वनडे क्रिकेट में सबसे तेज 100 विकेट लेने वाले गेंदबाज जो है कौन बने हैं? तो ये बने हैं Shaheen Afridi, option number B. ICC पुरुष क्रिकेट विश्व कप 2023 में प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट का खिताब जो है किस खिलाड़ी ने जीता है? तो खिलाड़ी पूछ रहा है तो आपका Virat Kohli, option number C. Bharat अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2023 का आयोजन दोस्तों कहाँ पर किया गया है? तो ये किया गया है फरीदाबाद में, ऑप्शन नंबर सी होगा। माउंट एवरेस्ट के पास 21,500 फीट से स्काई डाइव करने वाली पहली महिला जो है कौन बनी है? देखिए पहली महिला आप देखेंगे तो यह बनी है Sheetal Mahajan, option number B. भारतीय रेलवे की वन स्टेशन वन प्रोडक्ट पहल अब कितने स्टेशनों पर चालू है? तो ये आपका है दोस्तों एक हज़ार सैंतीस, ऑप्शन नंबर बी होगा। हाल ही में आईसीसी ने किस देश के क्रिकेट बोर्ड को निलंबित कर दिया है? आंसर हो जाएगा Sri Lanka, option number D. UNESCO ने भारत के किस शहर को संगीत का शहर दोस्तों घोषित किया है? संगीत का शहर, तो आपका ग्वालियर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर हो जाएगा ग्वालियर। अगला प्रश्न है कि रेलटेल ने दूरसंचार, आईटी और रेलवे सिग्नलिंग प्रोजेक्ट के लिए किसके साथ जो है समझौता किया है? देखिए इसका उत्तर आप देखेंगे कि आपका आरईसी लिमिटेड हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए होगा। भारतीय तटरक्षक बल के किस जहाज को सेवामुक्त दोस्तों कर दिया गया है? तो देखिए चौंसठ का आंसर आप देखेंगे तो ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा, संग्राम हो जाएगा, बी राइट होगा। प्रसिद्ध फुटबॉलर लियोनेल मेसी को अब तक कौन सी बार जो है बैलन डी'ओर पुरस्कार दिया गया है? देखिए इसका आंसर आप देखेंगे पचासी सॉरी पैंसठ नंबर का, तो आपको हो जाएगा आठवां, ऑप्शन नंबर डी जो है सही उत्तर होगा। भारत ने कम दूरी किस बैलिस्टिक मिसाइल का जो है सफल प्रशिक्षण किया है? आंसर हो जाएगा प्रलय, ऑप्शन नंबर बी। भारतीय रेलवे किसके सहयोग से भारत गौरव पर्यटन ट्रेन की जो है शुरुआत करने जा रहा है? तो ये आपको हो जाएगा आईआरसीटीसी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी होगा। किस राज्य सरकार ने हाल ही में निर्यात को बढ़ावा देने के लिए राज्य की पहली निर्यात प्रोत्साहन नीति को मंजूरी दिया है? तो ये आपको हो जाएगा महाराष्ट्र हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। राष्ट्रीय जन सहयोग एवं बाल विकास बाल विकास संस्थान ने किस शहर में पोषण भी पढ़ाई भी कार्यक्रम जो है कार्यक्रम का आयोजन किया है? तो ये आपको हो जाएगा इंदौर, ऑप्शन नंबर बी। सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों में शीर्ष स्थान जो है किसने हासिल किया है? शीर्ष स्थान की बात करते हैं तो ये महाराष्ट्र ने किया है। 8 नवंबर 2023 को दुनिया भर में मनाए गए विश्व रेडियोग्राफी दिवस का थीम क्या रखा गया है? देखिए इसका थीम आप देखेंगे तो आपका हो जाएगा celebrating patient safety, option number B होगा। वनडे विश्व कप इतिहास में सबसे तेज दोहरा शतक लगाने वाले बल्लेबाज कौन बने हैं? तो ये बने हैं ग्लेन मैक्सवेल बने हैं, option number D. Lawn tennis में किस खिलाड़ी ने पेरिस मास्टर का खिताब जीता है?
इसका उत्तर हो जाएगा नोवाक जोकोविच, ऑप्शन नंबर सी। किस राज्य सरकार ने हाल ही में प्रोजेक्ट डॉल्फिन को लागू करने का आदेश जो है जारी किया है? सही उत्तर आपको हो जाएगा तमिलनाडु, ऑप्शन नंबर डी। कृषि एवं किसान कल्याण विभाग ने किसके साथ जो है मिलकर कृषि चौबीस बटे सात प्लेटफार्म को जो है विकसित किया है? उत्तर हो जाएगा वाधवानी इंस्टीट्यूट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। अगला कि फीडे महिला ग्रैंड स्विस 2023 का टाइटल भारत किस चेस खिलाड़ी ने जीता है? आंसर क्या होगा? इसका आंसर हो जाएगा आर वैशाली हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है आपका डी सही उत्तर होगा। 2025 में चौबीसवीं एशियाई तीरंदाजी है ना तीरंदाजी चैंपियनशिप की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो ये करेगा अपना बांग्लादेश, ऑप्शन नंबर सी। पूर्वोत्तर के किस राज्य में गेको नामक प्रजाति की खोज किया गया है? आंसर हो जाएगा आपका मिजोरम हो जाएगा, ए जो है सही होगा। भारत में हाल ही में किस देश के साथ जो है मोबिलिटी एंड माइग्रेशन जो है एग्रीमेंट पर हस्ताक्षर किए हैं? उत्तर हो जाएगा Italy, option number C. One day विश्व कप इतिहास में सब इतिहास में सर्वाधिक विकेट लेने वाले गेंदबाज कौन बने हैं? देखिए गेंदबाज की बात करते हैं तो ये बने हैं मोहम्मद शमी, ऑप्शन नंबर जो है बी होगा। चुनाव आयोग ने चुनावी साक्षरता को बढ़ावा देने के लिए किसके साथ जो है समझौता किया है? देखिए समझौता की बात कर लेते हैं तो इसका सही उत्तर आपको हो जाएगा शिक्षा मंत्रालय, ऑप्शन नंबर डी। अगला कि एडिपा ने भारतीय कृषि उत्पादों के निर्यात को बढ़ावा देने के लिए किसके साथ जो है समझौता किया है? उत्तर हो जाएगा Lulu hyper market, option number जो है सी होगा। एशियाई शूटिंग चैंपियनशिप 2023 में पुरुषों की 50 मीटर राइफल 3P event में किसने जो है स्वर्ण पदक जीता है? Aishwarya Pratap Singh Tomar, option number C. Bharat के किस स्टेडियम में महान क्रिकेट खिलाड़ी सचिन तेंदुलकर की प्रतिमा का अनावरण किया गया है? उत्तर हो जाएगा Wankhede stadium, option number B. किस देश ने हाल ही में भारतीयों को बिना वीजा यात्रा करने की सुविधा दिया है? तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा थाईलैंड, ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि ब्यूटी वर्ल्ड मिडिल ईस्ट 2023 की मेजबानी जो है कौन सा देश करेगा? इसका उत्तर हो जाएगा दुबई, ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर होगा। हाल ही में किस ड्रोन को डीजीसीए से सर्टिफिकेट सर्टिफिकेशन जो है प्राप्त हुआ है? तो ये आपको हो जाएगा थ्रॉटल एरो स्पेस सिस्टम हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है सी सही उत्तर होगा। विश्व का पहला एआई सेफ्टी समिट किस देश में आयोजित दोस्तों किया गया है? आंसर हो जाएगा आपका ब्रिटेन, ए जो है सही उत्तर हो जाएगा ब्रिटेन, याद रखिएगा। इंग्लैंड के किस क्रिकेटर ने विश्व कप 2023 के बाद जो है इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा किया है? उत्तर हो जाएगा David Willey, option number C. Cricket से जुड़े बेजबॉल शब्द को हाल ही में किस डिक्शनरी से जोड़ा गया है?
उत्तर हो जाएगा कोलिंस, ऑप्शन नंबर जो है बी होगा। चौथे एशियाई पैरा खेलों में भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं? देखिए भारत ने देखेंगे तो 111 पदक जीते हैं, ऑप्शन नंबर सी होगा। कोलकाता नाइट राइडर ने किसे अपना जो है नया मेंटर नियुक्त किया है? मेंटर की बात करते हैं तो यह है Gautam Gambhir, option number D होगा। जलवायु परिवर्तन विशेषज्ञ प्रोफेसर जो कि सलीमुल हक का निधन हो गया है, वह किस देश के निवासी थे? तो वो थे बांग्लादेश के, option number D. Financial Action Task Force ने हाल ही में किस देश को अपनी ग्रे लिस्ट से हटाया है? आंसर हो जाएगा अल्बानिया हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी होगा। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने किस राज्य में 12 जीएसटी सेवा केंद्रों को लॉन्च किया है? आंसर हो जाएगा गुजरात, ऑप्शन नंबर बी। एशियाई शूटिंग चैंपियनशिप में किस भारतीय शूटर ने भारत के लिए ग्यारहवां पेरिस ओलंपिक कोटा जो है हासिल किया है? आंसर आपको हो जाएगा Manu Bhaker, option number D सही उत्तर होगा। अगला कि एयरबस ने भारतीय एरोस्पेस क्षेत्र में प्रतिभा विकास को बढ़ावा देने के लिए किस आईआईटी के साथ जो है समझौता किया है? आईआईटी कानपुर हो जाएगा, option number D. India mobile Congress के सातवें संस्करण का आयोजन जो है कहाँ पर किया गया है? इसका उत्तर हो जाएगा नई दिल्ली हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका बी सही उत्तर होगा। केंद्रीय कैबिनेट ने जमरानी बांध परियोजना को मंजूरी दे दिया है, यह किस राज्य से संबंधित है? इसका उत्तर आप देखेंगे तो आपका उत्तराखंड होगा। केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान किस राज्य में 124 पीएम श्री स्कूलों का शुभारंभ किया है? इसका आंसर आप देखेंगे तो आंसर आपका हो जाएगा, ये आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा हरियाणा। प्रतिवर्ष राष्ट्रीय एकता दिवस जो है किस तिथि को मनाया जाता है? तो ये हम मनाते हैं इकतीस अक्टूबर के दिन। हाल ही में आयोजित एंथुरियम उत्सव किस राज्य का प्रमुख उत्सव है? तो यह है आपका मिजोरम का, ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर होगा। सैन्य है ना, संयुक्त सैन्य अभ्यास हरिमो शक्ति 2023 भारत और किस देश के बीच जो है मेघालय स्थित उमरोई छावनी में किया गया है? तो इसका सही आंसर आप देखेंगे, करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा तीसरे का, ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा मलेशिया। हाल ही में चुनाव आयोग ने किसे अपना राष्ट्रीय आइकन दोस्तों नियुक्त किया है? उत्तर हो जाएगा राजकुमार राव को, ऑप्शन नंबर सी। जम्मू कश्मीर में रह रहे अवैध विदेशियों को विदेशियों की जानकारी के लिए किसकी अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया गया है? उत्तर हो जाएगा R K Goyal, option number B. देश का पहला नौसेना शौर्य संग्रहालय किस राज्य में बनाया जाएगा? तो दोस्तों ये आपका बनाया जाएगा उत्तर प्रदेश में, ऑप्शन नंबर ए होगा। विद्या समीक्षा सॉफ्टवेयर सागर से सारांश किसने जो है विकसित किया है? तो ये आपका हो जाएगा सीबीएसई। हाल ही में किस देश ने भारत को मुफ्त पर्यटक वीजा जो है प्रदान किया है?
श्रीलंका। आईक्यू एयर के अनुसार दुनिया का सबसे प्रदूषित जो है शहर कौन सा है? तो ये आपका है दोस्तों दिल्ली है, ऑप्शन नंबर डी। अगला कि जूनिपर वृक्ष को किस केंद्र शासित प्रदेश का राज्य जो है वृक्ष घोषित किया गया है? उत्तर हो जाएगा लद्दाख। हाल ही में United State State Grand Prix 2023 जो है किसने जीता है? तो ये हो जाएगा Max Verstappen, option number B होगा। हाल ही में किस शहर में, है ना, हाल ही में किस शहर में भारत का पहला nano liquid DAP fertiliser plant शुरू किया गया है? तो इसका उत्तर आपको हो जाएगा Gandhinagar, Gujarat, option number C. दोस्तों हमारा वीडियो जो है यहीं पर समाप्त होता है। इसके बाद देखिएगा आंसर की दिया गया है और पूरा मैंने जो है 812 क्वेश्चन जो है समाप्त कर दिया है। वीडियो कैसा लगा है कमेंट कीजिएगा दोस्तों। वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगा है, बस आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को लाइक करके जाइएगा और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो आप वीडियो पे कमेंट भी कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको कोई सुझाव भी देना है तो भी आप कमेंट करके बताइएगा ताकि हम उससे जो है कुछ बेहतर कर पाएँ। और जो इसका नेक्स्ट वीडियो जो आने वाला है वो आपका वन लाइनर होगा जो कि मंथली होता है, पूरा बारह महीने का। आप उसको भी देखिएगा पूरा लाइन बाय लाइन डेट के अनुसार, ताकि आपको वन लाइनर भी क्लियर हो जाए। तो दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो में, आज के लिए इतना ही। जय हिंद।